और चलिए हम लोग शुरू करते हैं सेट सात को। यहाँ से हम लोग का जो है टेस्ट सीरीज वो सात शुरू होता है और पहला जो प्रश्न है ये हम लोग का मैथ से शुरू होता है। हम लोग का जो ग्यारह नंबर से प्रश्न है ये हिंदी का प्रश्न शुरू होता है। तो प्रश्न है कि इनमें से डॉट डॉट धरती शब्द का अर्थ नहीं है। देखिए इसमें धरती शब्द का जो ये अनला है ये अर्थ नहीं है, बाकी जो ईला है, अचला है, धारा है, ये तीनों धरती का ही पर्यायवाची रूप है। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का समासों को उनके उदाहरण से आपको जो है सम्मिलित करना है। जैसे कि आपका अव्ययी भाव समास है तो यह भी अव्ययी भाव समास समास का जो उदाहरण होगा वह एकाएक होगा। फिर तत्पुरुष है तो तत्पुरुष का जो समास का उदाहरण होगा वह आराम कुर्सी होगा। द्वंद्व समास का उदाहरण याद रखिएगा, द्वंद्व समास का उदाहरण होता है भला बुरा। बहुव्रीहि समास का उदाहरण इसमें से हम लोग का हो जाएगा दशानन। और द्विगु समास हम लोग का यहाँ पर जो कि पहला जो शब्द होता है उसका संख्यावाचक होता है तो वह दुपट्टा जो होगा ये दिंगुवाच, यहाँ पर जो दिंगु समास का उदाहरण है। ठीक, तो इसका मिलान आप लोग देख लीजिए और कूट भाषा में आपको देना है तो ऑप्शन जो है डी याद रखिएगा, दे दीजिएगा। और नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का तेरह नंबर है कि गांधी जी अपना काम आप करते थे, इस वाक्य में सर्वनाम कौन सा है? तो इस वाक्य में जो सर्वनाम का प्रयोग हुआ है वह है आपका आप, जो आप सब देख रहे हैं ये सर्वनाम है। फूला ना समाना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है कि बहुत जो है प्रसन्न होना। अगला यहाँ से प्रश्न है कि दिए गए वाक्य के लिए एक शब्द का चयन करें। देखिए एक शब्द का चयन जैसे कि जिसको जो है त्याग दिया गया, यहाँ पर जो जिसको त्याग दिया गया हने, तो उसके लिए एक शब्द होता है हम लोग का यहाँ से हो जाएगा त्यक्त। क्या होगा? त्यक्त होगा, यानी कि जिसको त्याग दिया गया हने उसके लिए एक शब्द होगा त्यक्त। देव्यापित शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? देव्यापित जो शब्द है इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो उसका संधि विच्छेद होगा देवी प्लस अर्पित, ऑप्शन ए याद रखिएगा, इसका जो संधि विच्छेद है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार हैं कौन? तो इसके निबंधकार है जे कृष्णमूर्ति। गुनाहों का देवता ये उपन्यास के उपन्यासकार कौन है? तो ये उपन्यास है धर्मवीर भारती की। अगला प्रश्न हम लोग का है कि जिसे ना, यहाँ पर जो जिसे मापा ना जा सकता हो तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? हम लोग का एक शब्द देना है कि जिसे नापा ना जा सकता हो तो उसके लिए एक शब्द हम लोग का यहाँ पर अपरिमेय होगा। परंपरागत उक्त को कहते हैं, तो परंपरागत उक्त को सूक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे सूक्ति कहा जाता है। ठीक, इकतीस नंबर प्रश्न हम लोग का ये विज्ञान का प्रश्न है कि एक वस्तु और अपसारी लेंस के मध्य की दूरी लेंस की फोकस दूरी की एम गुना है तो लेंस द्वारा उत्पन्न रैखिक आवर्धन होगा कितना? तो देखिए यहाँ पर एम के यहाँ पर जो लेंस के द्वारा जो उत्पन्न रैखिक आवर्धन होगा वह वन बटे एम प्लस वन होगा। क्या होगा? यहाँ पर जो होगा ए वन बटे एम प्लस वन होगा, ठीक है। आवर्धन बराबर ऑप्शन आप लोग डी याद रखिएगा। निम्न में से किसे स्वयं संयोजित बल कहा जाता है? देखिए स्वयं संयोजित जो बल है वह स्थैतिक घर्षण को कहा जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि एक समान वृत्तीय गति करने वाले किसी कण के लिए निम्न में से अशुद्ध कथन का चुनाव कीजिए। प्रश्न के एक समान वृत्तीय गति करने वाले किसी कण के लिए जो निम्न में से अशुद्ध कथन का चुनाव कीजिए। तो इसमें हम लोग का अशुद्ध कथन त्वरण का जो परिमाण नियत नहीं रहता है, ये गलत है। अगला पॉइंट चौंतीस नंबर है कि दाब प्रवणता का एसआई मात्रक है। क्या होता है? दाब प्रवणता का एसआई मात्रक एन एम इनवर्स थ्री होता है। क्या होता है? एन एम इनवर्स जो है थ्री होता है। वृद्ध अवस्था में मानव की रक्त धमनियां संकरी हो जाती है, जिससे रक्त दाब बढ़ जाता है। ऐसा नियम के कारण होता है। तो ऐसा जो होता है ये बर्नौली के सिद्धांत के कारण होता है कि जो रक्त होती है वो संकरी हो जाती है और जो है रक्त दाब बढ़ जाता है। ये आपको बर्नौली के सिद्धांत पर आधारित है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्रणोदित दोलन के प्रकरण में अनुनादित शिखर बहुत तीक्ष्ण हो जाता है जब, तो ये बहुत तीक्ष्ण हो जाता है जब अवमंदन बल कम हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जब अवमंदन बल जो है कम हो जाता है तो अनुनादित शिखर जो है बहुत ही तीक्ष्ण हो जाती है। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर है कि निम्नलिखित में से अनुचुंबकीय पदार्थ है। देखिए अनुचुंबकीय पदार्थ का इसमें से उदाहरण हो जाएगा ये प्लेटिनम, ठीक। धारा रेखीय प्रवाह जिसके कारण यहाँ पर जिसके साथ द्रव्यों के लिए सामान्य रूप से अधिक होता है, तो सामान्य रूप से अधिक होता है निम्न घनत्व एवं उच्च श्यानता। निम्न घनत्व एवं उच्च जो श्यानता होता है यह आपका धारा रेखीय प्रवाह किसके साथ पूछा गया है कि किसके साथ द्रव्यों के लिए एक समान रूप से यहाँ पर जो अधिक होता है, तो निम्न घनत्व एवं उच्च श्यानता के लिए।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि पराश्रव्य तरंगे का उपयोग है, तो इसका जो यूज है या उपयोग सभी प्रयोजनों हेतु किया जाता है, जैसे कि गहरे जल में डूबी वस्तुओं की खोज तथा उनकी गहराई ज्ञात करने में पराश्रव्य तरंग, यकृत, लीवर, अग्नाशय, वृक्क, हृदय जैसे मानव अंगों के रोगों और असमानताओं के निदान हेतु जो है किसका पराश्रव्य तरंग का उपयोग तेल व खनिज निक्षेपों के भूमिगत चित्रांकनों हेतु किया जाता है। इन सभी में जो है पराश्रव्य तरंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग का यहाँ से इकतालीस नंबर है, चालीस नंबर है। यह प्रश्न है कि पाँच किलोग्राम के ब्लॉक द्वारा लिफ्ट के तल पर आरोपित बल का मान क्या होगा। यहाँ पर जी का जो मान आपको दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लेना है। देखिए यहाँ पर ये फिगर दिया गया है, तो इसमें आपको क्या करना है कि इसमें आपको बल का जो है मान ज्ञात करना होगा। कितना होगा इसमें बल का जो मान होगा वह 105 न्यूटन होगा। ऑप्शन से याद रखिएगा। इसमें देखिए लिफ्ट के तल पर जो है पाँच किलो ब्लॉक द्वारा आरोपित जो आपका M G plus M A, तो M G plus M A यहाँ पर हम लोग का कौन सा हो जाएगा, देखिए एम जी और प्लस एम ए और इक्वल में आपका M into G plus A, तो दो और प्लस पाँच यहाँ पर सात हो जाएगा। ये कुल द्रव्यमान होगा। तो कुल द्रव्यमान में आपको जब ज्ञात करना होगा तो ये सात है और इसके बाद गुना करना है कितना, पंद्रह से जो है आपको गुना करना है, तो ये पंद्रह सात है पिचहत्तर, एक सौ पाँच होगा। ठीक, चलिए अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न जो है ये इकतालीस नंबर प्रश्न है। प्रश्न के अम्ल का जलीय विलयन सुचालक होता है। अम्ल का जलीय विलयन जो है सुचालक होता है किसका, तो ये आपको जो विद्युत का सुचालक होता है। मरकरी का महत्वपूर्ण अयस्क सिनेबार होता है। प्रगलन इनमें से किया जाता है किसमें, देखिए जो प्रगलन है पूछा गया किसमें किया जाता है, तो यह किया जाता है वात्य भट्टी में। देखिए ऑप्शन ए याद रखिएगा, प्रगलन जो है वात्य भट्टी में किया जाता है। इसमें क्या होता है कि इसमें उच्च ताप पर अयस्कों को वात्य वात्य भट्टी में गर्म कर पिघलाया जाता है। इसे ही जो स्मेल्टिंग भी, इसे आपको जो है स्मेल्टिंग भी कहते हैं, प्रगलन को स्मेल्टिंग भी कहा जाता है। अगला यहाँ से नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का चौवालीस नंबर है कि जल की कठोरता इनकी उपस्थिति के कारण होती है, तो ये होता है सी ए सी एल टू व सी ए एस ओ फोर के कारण जो है ये जल की कठोरता होती है। जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल का अंतर होता है कितना, तो इसमें जो है जलों का अंतर होता है एक पूर्णांक एक बटे दो का, याद रखिएगा। इसमें जो है जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में जो जल का अंतर होता है वह आपका वह एक पूर्णांक जो है एक बटे दो होता है। ठीक, जिप्सम का सूत्र क्या होता है? जिप्सम का जो सूत्र होता है वह C A S O four into two H two होता है और जो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है C A S O four half, यहाँ पर जो है हाफ एच टू होता है। तो इसमें अंतर जो है एक पूर्णांक एक बटे दो हुआ। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन से समूह में तत्वों के परमाणु सरलता से इलेक्ट्रॉन पृथक करते हैं? तो इलेक्ट्रॉन पृथक करते हैं एन ए, एन, यहाँ पर जो एल आई, एन ए और के, इन तीनों का जो, इन तीनों तत्वों के जो परमाणु सरलता से जो इलेक्ट्रॉन को पृथक करते हैं। ठीक, चलिए अगला है कि मोमबत्ती का हवा में जलना, मोमबत्ती का हवा में जलना यह ऑक्सीकरण है। क्या है? यह जो है एक ऑक्सीकरण है। एस्टर के क्षारिक जल अपघटन को कहते हैं, तो इसको कहा जाता है साबुनीकरण। निम्न में कौन एक जीवाणु जनित रोग है? देखिए जीवाणु जनित रोग की बात करें तो ये जो तपेदिक रोग है यह जीवाणु जनित रोग है, यह सामान्यतः फेफड़ा को प्रभावित करता है। ठीक, चलिए अगला पचास नंबर प्रश्न है कि कोशिकांगों को एक दूसरे से अलग किया जाता है किसके द्वारा? तो ये आपको सेंट्रीफ्यूगेशन द्वारा। ठीक, यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा जो है ये कोशिकांगों को एक दूसरे से अलग किया जाता है। अगला प्रश्न है कि मेंडल ने इनमें से किस लक्षण का अध्ययन नहीं किया? तो मेंडल के द्वारा जो है बीज के आकार का जो है उन्होंने जो अध्ययन नहीं किया, बाकी जो तीन है उसका अध्ययन वो किए थे। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का बावन नंबर प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि ऐसे हार्मोन जो पादप में पानी की कमी के कारण रंग के बंद होने को नियंत्रित करता है वह है, वह कौन सा है? तो वह है आपका एब्सिसिक एसिड यानी कि एब्सिसिक अम्ल। प्रश्न है कि कौन से एंजाइम को आणविक कैंची कहा जाता है? तो यह रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, इसको आणविक कैंची कहा जाता है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से चौवन नंबर है कि लकड़ी के टुकड़ों की जल में रखने पर यह फूल जाता है, इनमें फूलने का कारण क्या है? तो इसमें फूलने का जो कारण होता है वह अंतःशोषण होता है। इनमें कौन से गुण सूत्रों वाला व्यक्ति क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होगा? क्लाइन, यहाँ पर जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होगा तो इसमें हम लोग का राइट आंसर कौन सा होगा? राइट आंसर इसमें हम लोग का एक्स, एक्स और वाई वाला जो होगा ये क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होगा।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि अर्जुन पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला थी, तो वह प्रथम महिला एन लम्सडेन थी। कौन? एन लम्सडेन जो है ये प्रथम जो है भारतीय महिला जो कि इनको अर्जुन पुरस्कार मिला हुआ है। ठीक, चलिए अगला यहाँ से प्रश्न है कि निम्न में से किस मुख्यमंत्री को उच्चतम असैनिक पुरस्कार भारत रत्न मिला था? तो यह मिला था तमिलनाडु के स्वर्गीय एम जी जो रामचंद्रन हैं, इनको उच्चतम असैनिक पुरस्कार से, यानी कि यहाँ पर उच्चतम असैनिक पुरस्कार जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि भारत में प्रथम स्टॉक एक्सचेंज किस वर्ष में स्थापित हुआ था? तो यह स्थापित हुआ था 1875 में। भारतीय अमेरिकी लेखक श्याम सरन द्वारा लिखित पुस्तक की पहचान करें, यानी कि जो है श्याम सरन के द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई? तो how India sees the world, यह जो है श्याम सरन के द्वारा पुस्तक लिखी गई है। अगला प्रश्न साठ नंबर है कि मैजिक सिटी के नाम से जाना जाता है किसको? तो यहाँ पर मोंटे कार्लो को जो है मैजिक सिटी के नाम से जाना जाता है। ये जो मोंटे कार्लो है ये यूरोप महाद्वीप में स्थित मोनाको देश का एक प्रसिद्ध शहर है। कोरियोलिस बल से यहाँ पर सॉरी कोरियोलिस बल के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो यह वायुमंडलीय दाब में अंतर के कारण उत्पन्न होता है, ये कथन जो है गलत है। बाकी जो तीन स्टेटमेंट है वह सही है कि यह अक्षांश के कोण के अनुक्रमानुपाती होता है, यह ध्रुवों पर अधिकतम होता है और यह भूमध्य रेखा पर नहीं होता है। यह सभी कथन सही है, बल्कि ऑप्शन ए वाला जो है गलत है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का बासठ नंबर है कि निम्नलिखित में कौन सा एक संयुक्त राष्ट्र का सहस्त्रावधि विकास लक्ष्य नहीं है? तो इसका एक लक्ष्य नहीं है कि जन्म दर एवं मृत्यु दर को कम करना, इसका जो है सहस्त्रवादी विकास लक्ष्य नहीं है। अगला यहाँ से तिरसठ नंबर प्रश्न है कि कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। देखिए इसमें से हम लोग का सही सम्मिलित की बात करें कौन सा नहीं है, तो ये जो खरजी पूजा है असम, ये गलत है। और ये जो आपका खरजी पूजा है ये त्रिपुरा में पृथ्वी के समान में किया जाने वाला पूजा है। ठीक है, देखिएगा ये कहाँ होता है, यह त्रिपुरा में होता है। ठीक, चलिए अगला पॉइंट हम लोग का चौंसठ और बाकी जो तीन आप लोग याद रखिएगा, यह हॉर्नबिल जो महोत्सव है नागालैंड, वंगला महोत्सव मेघालय, चेरियोवा यहाँ पर जो है चेरिया वा त्योहार जो है ये मणिपुर, ये सही है। राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय सेना आज़ाद हिंद फौज ने द्वितीय विश्व युद्ध में किसके विरुद्ध युद्ध किया? तो यह किए थे ग्रेट ब्रिटेन के विरुद्ध में।
अगला प्रश्न है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो यह समझौता जो है 1931 में हुआ। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह किसने कहा? तो यह कहा गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा कि स्वराज जो है मेरा वह जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि चरक किसे राज चिकित्सक थे? यहाँ पर जो पूछा गया कि चरक जो है वह किसके राज चिकित्सक थे? तो वह राज चिकित्सक थे कनिष्क के। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम यानी कि पहली बैठक ये किस शहर में हुई थी? तो याद रखिएगा ये हुआ था बम्बई शहर में, ठीक, कब हुआ था? तो ये सत्ताईस अट्ठाईस दिसंबर को अठारह सौ पिचासी में जो है बम्बई में हुआ था और कांग्रेस के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। अगला प्रश्न है कि फ्रांस की क्रांति के समय यानी कि सत्रह सौ नवासी वहाँ का राजा कौन था? तो उस समय वहाँ का राजा तो लुई सोलहवां था। हिमालय की सर्वोच्च श्रेणी कौन सी है? तो वह सर्वोच्च श्रेणी है हिमाद्री। किसको पार कर लेने पर एक दिन जुड़ जाता है? तो देखिए एक दिन जो जुड़ जाता है किसको पार कर लेने पर पूछा गया है, तो 180 अंश देशांतर पूर्व से पश्चिम को यदि आप पार कर लीजिएगा तो एक दिन जो होता है ये पार करने पर जुड़ जाता है। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो ये जो बांध है आपका महानदी पर है, ठीक है, याद रखिएगा हीराकुंड बांध जो है विश्व का सबसे लंबी नदी बांध है जो कि ये 4800 मीटर है, ठीक। अगला है कि चारागाह को पंपास कहा जाता है। किस यहाँ पर जो है प्रश्न है कि चारागाह को पंपास कहा जाता है कहाँ में? तो यह कहा जाता है दक्षिण अमेरिका में जो है चारागाह को पंपास कहा जाता है। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का चौहत्तर नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न के गुजरात विजय के यादगार में अकबर ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण कराया था? तो यह बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था। अजंता और एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का कि किस अवधि में पूरा भारतवर्ष दक्षिण पश्चिमी मानसून के प्रभाव में आ जाता है? तो यह पूरा जो भारतवर्ष है ये कब पूछा गया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून के प्रभाव में आ जाता है? तो ये 20 से 30 जून के मध्य। अधिकांश मौसमी घटनाएं किसमें संपन्न होती है? यह आपका क्षोभ मंडल में जो है अधिकांश मौसमी घटनाएं संपन्न होती है।
अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का अठहत्तर नंबर है कि उन्नीस, यहाँ पर जो उनचासवीं पैरेलल किन दो देशों के बीच की सीमा है? उनचासवीं पैरेलल जो है ये किन दो देशों के बीच की सीमा है? तो यह सीमा है यूएसए और कनाडा की। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का उनासी नंबर है कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे दशाएं हैं जिनके बिना मनुष्य अपना पूर्ण विकास नहीं कर पाता है। यह कथन किसका है? तो यह जो स्टेटमेंट है वह लॉस्की का है। भारतीय संविधान के आठवें अनुच्छेद में कौन सी भाषा 2003 में जोड़ी गई? तो 2003 में जोड़ी गई संथाली भाषा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि देशी रियासतों के एकीकरण का श्रेय किसको जाता है? तो यह जाता है सरदार पटेल जी को। देशी रियासतों का जो एकीकरण का श्रेय है ये सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाता है। प्रश्न के यदि राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया जाता है तो उसे प्रत्येक डॉट डॉट के बाद संसद का अनुमोदन प्राप्त करना आवश्यक होता है। तो कितने वर्षों के बाद? ये आपको छः माहों के बाद, यहाँ पर जो है कितने समय पूछा गया है, तो छः माह के बाद जो है उसका संसद का अनुमोदन प्राप्त करना आवश्यक होता है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे और डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना ये हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न हम लोग का है कि धूपगढ़ की सर्वोच्च चोटी किस श्रेणी का है? तो यह है सतपुड़ा श्रेणी का। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का छियासी नंबर है, कह रहे कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान है? किस अनुच्छेद में? तो यह अनुच्छेद 338 का ए है। इसके अंतर्गत अनुसूचित जनजातियों के लिए जो है राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान है। भारत में प्रथम रेलवे लाइन निम्न से किसने बिछाई थी? तो यह बिछाया गया था जॉर्ज क्लार्क के द्वारा। याद रखिएगा जॉर्ज क्लार्क के द्वारा जो है भारत में प्रथम रेलवे लाइन बिछाई गई। अगला प्रश्न है कि यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में स्थल बनाने वाला जो पहला भारतीय शहर वो कौन सा है? तो वह शहर है अहमदाबाद। भारत सरकार द्वारा निम्न में से किस भाषा को शास्त्रीय घोषित किया गया? देखिए शास्त्रीय पूछा गया कि घोषित किया गया है, तो ओडिया को शास्त्रीय घोषित किया गया है। अगला नब्बे नंबर प्रश्न के भारत का राष्ट्रीय यहाँ पर राष्ट्रीय जल मार्ग तीन किस राज्य में स्थित है? तो यह जो तीन है ये आपको केरल में है। काला पैगोडा के नाम से प्रसिद्ध इमारत है कौन सा? तो वह इमारत है कोणार्क का सूर्य मंदिर।
अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का है कि घाटे के वित्तीय व्यवस्था का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है कि बजट घाटे की तरह है। घाटे की वित्तीय व्यवस्था का क्या अर्थ है? तो बजट जो है घाटे की तरह होगा, इसका अर्थ है। अगला 93 नंबर प्रश्न है कि मांडू की रानी रूपमती का संबंध किससे था? तो उसका जो संबंध है वो बाज बहादुर से था। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है, राष्ट्रीय आय में तृतीय क्षेत्र का अंश क्या होता है? तो वह बढ़ता जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में कौन सा बिहार का राजकीय प्रतीक नहीं है? तो देख लीजिए, इसमें जो राजकीय नदी है ये गंगा, ये गलत है। बाकी जो विकल्प है ये आपका सही है। वर्ष 2008 में भारत का जो भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया गंगा और बिहार की मुख्य नदी तो परंतु को यहाँ पर जो है प्रश्न है कि निम्न में जो कौन सा बिहार का राजकीय प्रतीक नहीं है, तो ये राजकीय नदी जो गंगा है ये नहीं है। ये जो गंगा नदी है ये देश का यानी कि जो ये राष्ट्रीय नदी है, ठीक है। आप लोग ये भी याद रखिएगा कि जो राष्ट्रीय नदी है वो गंगा है, राजकीय नहीं है। प्रश्न के फंक्स किस प्राचीन सभ्यता से संबंधित है? तो ये संबंधित है मिस्र की सभ्यता से। अगला प्रश्न है कि कलिंग युद्ध में कौन सर्वाधिक प्रभावित हुआ था? तो कलिंग युद्ध में सर्वाधिक प्रभावित अशोक हुआ था। अंग्रेज के विरुद्ध युद्ध करते हुए कौन मारे गए? तो अंग्रेज के विरुद्ध जो मार करते हुए जो टीपू सुल्तान जो है वो मारे गए। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो वह पर्वत श्रृंखला है अरावली। याद रखिएगा, भारत की जो सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला की बात होगी तो वह अरावली है। अगला प्रश्न है कि भूकंप सर्वाधिक किस क्षेत्र में आते हैं? तो भूकंप जो होता है वह अधिकांश पूर्वी एशिया में आते हैं, ठीक। भारत को तीन भूकंप क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, हिमालयी क्षेत्र, गंगा सिंधु का मैदान और प्रायद्वीपीय क्षेत्र। हिमालय क्षेत्र को जो सबसे अधिक भूकंप का जो है प्रभावित क्षेत्र माना जाता है, ठीक। चलिए, तो यहाँ तक हम लोगों ने जो है सौ प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया और ये जो हम लोग का प्रैक्टिस सेट था वो प्रैक्टिस सेट सात था। और चलिए हम लोग जो है आठ को शुरू करते हैं। अब हम लोग का यहाँ से जो है टेस्ट सीरीज आठ शुरू होता है और पहला जो प्रश्न है ये आपका मैथ का प्रश्न है। तो चलिए हम लोग ग्यारह से देखते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो इन चारों में से अशुद्ध वाक्य है कि बैठक का समय चार बजकर दस मिनट होगा, ये जो है गलत है। इसका सही जो होगा कि बैठक का जो समय है चार बजकर दस मिनट है, होगा नहीं बल्कि है, तो अब ये सही होता। अगला कि विद्वान का स्त्रीलिंग क्या होता है? तो विद्वान का स्त्रीलिंग जो होता है वह विदुषी होता है। ऑप्शन आप लोग जो है डी देख लीजिए, विदुषी होता है।
अगला यहाँ से तेरह नंबर प्रश्न है कि सही वर्तनी वाले शब्द का चुनाव कीजिए। तो इसमें चारों में से जो है सही उज्जवल कौन सा लिखा गया? ऑप्शन सी वाला जो उज्जवल है यह सही है, ठीक। यहाँ पर ऑप्शन सी यहाँ पर ये भी नहीं होगा, देखिए ऑप्शन सी नहीं बल्कि ऑप्शन आप लोग जो है डी वाला देख लीजिए, ये उज्जवल जो है सही दिया गया है, ठीक। चलिए अगला है कि परिक्रमा शब्द में उपसर्ग है कौन सा? तो परिक्रमा में उपसर्ग प्रयोग हुआ है परि, यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन बी का ये परि जो है और प्लस कर्मा। अगला पंद्रह नंबर प्रश्न है कि छाती पर सांप लौटना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है ईर्ष्या करना। सुख चैन में समास है कौन सा? तो सुख चैन इसमें समास है द्वंद्व समास। अगला पॉइंट यहाँ से सत्रह नंबर है कि सिंह वन में रहता है, यहाँ पर जो है वन में रेखांकित में कारक है, यानी कि जो वन में कौन सा कारक का प्रयोग हुआ है, तो इसमें जो है अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। अधिकरण कारक शब्द के जिस रूप में क्रिया के आधार पर ज्ञान होता है उसे जो है अधिकरण कारक कहते हैं। चलो जल्द, यहाँ पर जो है जल्दी चलो, ये जो रेखांकित भाग में कौन सा जो है विशेषण है, तो इसमें विशेषण है क्रिया विशेषण। अगला प्रश्न है कि पर्वत का पर्यायवाची नहीं है। देखिए पर्वत का पर्यायवाची जो है न भैया नहीं है। सखा का बहुवचन क्या होता है? तो सखा का बहुवचन सखाय होता है, ऑप्शन सी सही होगा। और यहाँ तक हम लोगों का जो दस प्रश्न था वह हम लोग हिंदी को कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग जो है साइंस के प्रश्न जो कि इकतीस नंबर से शुरू होता है। प्रश्न है कि तप्त तार आम मीटर द्वारा मापन किया जाता है। तप्त तार जो है आम मीटर के द्वारा मापन किया जाता है, तो यह मापन जो है प्रत्यावर्ती एवं दृष्टि धारा दोनों को ही मापन किया जाता है। यदि गुरुत्व के विरुद्ध किया गया कार्य ऋणात्मक ऋणात्मक हो तो, यदि गुरुत्व के विरुद्ध जो किया गया कार्य है वह ऋणात्मक हो तो क्या होगा? तो यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा जो है वो घटेगी। ऑप्शन बी याद रखिएगा, स्थितिज ऊर्जा जो होगी वो घटेगी। अगला तैंतीस नंबर प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता साधारणतः सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता से अधिक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो तरंग दैर्घ्य दृश्य प्रकाश के तरंग दैर्घ्य से डॉट है, तो यह कैसा होता है? यह आपको कम होता है, ठीक। इलेक्ट्रॉन की जो सूक्ष्मदर्शी की वेदन क्षमता है यह साधारण सूक्ष्मदर्शी की वेदन क्षमता से अधिक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो तरंग दैर्घ्य दृश्य प्रकाश के तरंग दैर्घ्य से क्या होता है? कम होता है। अगला चौंतीस नंबर है कि दो पतले कंबल की उनकी संयुक्त मोटाई के बराबर मोटे कंबल की अपेक्षा अधिक गर्म होते हैं, तो ऐसा क्यों कि तो ऐसा क्यों कि यह क्यों महसूस होता है? तो इसमें क्या होता है कि उन दोनों के बीच की जो हवा की सतह है वह बंद हो जाती है। यहाँ पर जो क्या होता है कि उन दोनों के बीच की जो हवा की सतह बन जाती है बन जाती है, इसलिए यहाँ पर आपका अधिक गर्मी महसूस होता है दो पतले कंबल एक मोटे कंबल की अपेक्षा।
अगला प्रश्न है कि शक्ति पी के एक उत्तल लेंस को पानी में डुबोया जाता है तो इसकी शक्ति किस प्रकार से परिवर्तित होगी? तो इसका जो शक्ति होगा वह आपका कम होगी। प्रश्न की शक्ति पी के एक उत्तल लेंस को पानी में डुबोया जाता है तो इसकी जो शक्ति किस प्रकार परिवर्तित होगी तो वह कम होगी। अगला यहाँ से छत्तीस नंबर प्रश्न है कि 125 मीटर ऊंची एक मीनार की चोटी से एक किलोग्राम का एक पिंड गिराया जाता है तो पृथ्वी से टकराते समय उसकी जो है गतिज ऊर्जा होगी, तो पृथ्वी से जो है टकराते समय जो उसकी गतिज ऊर्जा होगी वह 1250 जूल होगी। कितना? 1250 जूल होगी। इसमें आपको जो है यहाँ पर स्थिति ऊर्जा बराबर होता है एम गुणे जी गुणे एच होता है। तो इसमें आपका एक जो है और इसमें जो एक किलोग्राम और जो आपका जी का मान है वो दस रखना है और 125 से जो आपको मल्टीप्लाई कर देना है तो ये आपको 1250 होगा। ठीक, भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच कार्यरत बल को कहा जाता है तो उसको जो आसंजक बल कहा जाता है। प्रश्न है कि किसी कांच के टुकड़े से जिनकी मोटाई चार एम एम एवं अपवर्तनांक तीन है से प्रकाश के किरण गुजारने में जो है लगा समय होगा, तो इससे जो गुजारने में जो लगा समय होगा वह आपका चार गुना दस के पावर इनवर्स ग्यारह सेकेंड होगा। ठीक, ऑप्शन आपका जो इसमें हम लोग का ए सही होगा। देखिए इसमें क्या है कि कांच के टुकड़े से जिसकी मोटाई जो है चार एम एम एवं अपवर्तनांक जो है तीन एम एम है से प्रकाश की किरण को गुजारने में जो लगा समय होगा वो आपका चार गुना दस के पावर माइनस ग्यारह सेकेंड होगा। कांच के टुकड़े में जो प्रकाश का चाल वो भी होता है और आपको जो है इसको ज्ञात करना है तो निर्वात में प्रकाश की चाल बटे अपवर्तनांक, तो इस पर हम लोग सूत्र लगाएंगे तीन गुना दस के पावर आठ बटे तीन, तो इसके बाद आपका जो होगा दस के पावर आठ हो जाएगा। और फिर आपको जो कांच के जो टुकड़े से गुजारने में जो लगा समय ज्ञात करना है तो टी बराबर आपको दूरी बटा समय याद रख याद होगा। तो इसमें आपको जो है चार गुना दस के पावर इनवर्स तीन होगा, ये कांच का मोटाई है, और दस के पावर आपका जो है आठ है, तो इसको आप लोग मल्टीपल आपको सॉल्व करना है तो ये आपको चार गुना दस के पावर ग्यारह सेकेंड होगा। ठीक, चलिए अगला यहाँ से उनचालीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा उपकरण लंबाई के मापन के लिए प्रयुक्त नहीं होता है? तो परमाणु घड़ी जो होता है ये लंबाई के मापन के लिए प्रयुक्त नहीं होता है। अगला यहाँ से चालीस नंबर प्रश्न है, यह प्रश्न है कि किसी प्रक्षेप्य गति के प्रकरण में उच्चतम बिंदु पर वेग तथा त्वरण के बीच का जो कोण क्या होता है? तो इसके बीच का जो कोण होता है वो 90 डिग्री का होता है। पोटाश फिटकरी का जलीय विलयन होता है। पोटाश फिटकरी का जो जलीय विलयन होता है वो अम्लीय होता है।
अगला कि निम्न में से किस वैज्ञानिक ने वर्णलेखन की खोज की? तो वर्णलेखन का खोज जो है टिवेस, यहाँ पर टिवेट के द्वारा किया गया था। एक तेल या वसा में असंतृप्त की मात्रा को मापा जाता है, तो इसकी मात्रा को आयोडीन के मान से मापा जाता है। अगला यहाँ से चौवालीस नंबर है कि यौगिक जिसमें हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या एक होती है, किसमें? तो इसमें देखिए धात्विक हाइड्रोक्साइड में जो है ये हाइड्रोजन की जो क्षमता होती है वो संख्या जो होती है वो एक होती है। सल्फर डाइऑक्साइड रंगीन वस्तुओं का विरंजन करती है, तो सल्फर डाइऑक्साइड जो रंगीन वस्तुओं का विरंजन करती है यह अपचयन के द्वारा विरंजन करती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में उधर्योपात नहीं है। देखिए उधर्योपात जो है इसमें क्लोरीन जो है वो नहीं है। काले रंग का सल्फाइड है, कौन सा? काले रंग का इसमें से हम लोग का सल्फाइड हो जाएगा काले रंग का, यहाँ पर B I two S three जो है ये काले रंग का सल्फाइड है, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से अड़तालीस नंबर है कि निम्न में कौन जल में अघुलनशील है। देखिए जल में जो है इन चारों में से अघुलनशील की बात करें तो P B S O four जो है यह जल में अघुलनशील है। हाथी पांव नामक रोग का वाहक है कौन सा? तो इसका वाहक होता है संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर। ये क्यूलेक्स मच्छर जो होता है ये हाथी पांव रोग नामक जो है रोग का वाहक है। अगला पॉइंट हम लोग का पचास नंबर प्रश्न है कि ग्रीन ग्रंथि निम्न में किसका उत्सर्जी अंग है? तो यह उत्सर्जी अंग है क्रास्टेसिया की। किसकी? क्रास्टेसिया की जो है ये ग्रीन उत्सर्जी, सॉरी यहाँ पर ग्रीन ग्रंथि जो है ये उत्सर्जी अंग है। मोलस्का से कौन संबंधित है? तो मोलस्का से जो है कटल फिश जो है संबंधित है। बावन नंबर प्रश्न हम लोग का है कि ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी बढ़ोतरी होती है। तो इसमें जो असाधारण जो बढ़ोतरी होती है वह श्वेत रक्त कोशिकाओं की, यहाँ पर ऑप्शन डी याद रखिएगा, इसमें जो है ल्यूकेमिया में श्वेत रक्त कोशिकाओं की जो है अधिकतम जो है बढ़ोतरी होती है। इंसुलिन में कौन सी धातु मौजूद होती है? तो इंसुलिन में मौजूद होती है जस्ता। जीव विज्ञान की शाखा जिसके अंतर्गत पक्षियों का अध्ययन होता है। देखिए पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन याद रखिएगा, ऑर्थो ऑर्निथोलॉजी जो होता है ये पक्षियों का अध्ययन होता है।
अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का पचपन नंबर है कि ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद है कौन सा? ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद होता है पायरुविक अम्ल। मोहर लवण है, ये मोहर लवण जो है एक द्विक लवण है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्रसिद्ध पुस्तक a better India a better world इसके इनके द्वारा जो है लिखी गई है। किसके द्वारा यह लिखा गया है? एन आर नारायण मूर्ति के द्वारा यह लिखा गया है। अगला यहाँ से हम लोग का रिक्त स्थान करें कि निम्नलिखित दस्तावेज में जी यहाँ पर जो है निम्नलिखित दस्तावेज दस्तावेज है जो एक मानव विज्ञानी संस्कृति का चित्रण दर्शाते अनुसंधान के तैयार करता है। कौन सा? तो इसमें हम लोग का राइट आंसर होगा एथो, यहाँ पर जो है एथनोग्राफी। ये जो एथनोग्राफी है ये लिखित दस्तावेज है जो कि एक मानव विज्ञानी संस्कृति, यहाँ पर मानव विज्ञानी संस्कृति का जो चित्रण दर्शाने अनुसंधान से तैयार करता है। अगला प्रश्न है कि पायली एक्सप्रेस के नाम से जानी जाती है, तो यह जानी जाती है पीटी उषा। निम्नलिखित में कौन सा समुद्री बंदरगाह और तेल परिसंस्करण यहाँ पर जो परिसंस्करण केंद्र दोनों है? तो यह हो जाएगा मंगलूर, हल्दिया और विशाखापत्तनम। ये जो तीन है यह बंदरगाह और तेल परिसंस्करण केंद्र भी दोनों है। अगला है कि भारत में पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाला मूंगे का जो द्वीप समूह है कौन सा? घोड़े के नाल जैसा जो है वह मूंगे का जो द्वीप समूह कौन सा है? तो वह द्वीप समूह है लक्षद्वीप। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का है कि चितान वसल गुफा चित्रकलाएं डॉट डॉट में स्थित है और डॉट डॉट से संबंधित है। तो यह जो है तमिलनाडु में स्थित है और जैन धर्म से संबंधित है यह चितान वसल गुफा। अगला प्रश्न यहाँ से तिरसठ नंबर है। यह प्रश्न है कि अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी ने जो पहली फोटो यहाँ पर जो, जो पहली टेलीग्राफ लाइन शुरू की वह किस किस के बीच थी? तो यह शुरू किया गया था जो कोलकाता और आगरा के बीच जो यह टेलीग्राफ थी। कब शुरू किया गया था? तो यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी जो है कलकत्ता से आगरा के बीच अठारह सौ तिरपन में जो है पहली बार टेलीग्राफ लाइन शुरू की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो फर्स्ट जो अधिवेशन है ये बम्बई में आयोजित हुआ था। कब? तो 27 से 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। अगला प्रश्न है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज अठारह सौ पिछहत्तर ईस्वी में कहाँ स्थापित की थी? तो वह स्थापित किए थे बम्बई में। शासन की संघीय प्रणाली इस अधिवेशन के अंतर्गत स्थापित की गई थी। तो यह स्थापित किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1935 है, इसी के अंतर्गत संघीय प्रणाली अधिनियम स्थापित की गई थी। ठीक, ऑप्शन बी हम लोग का इसमें करेक्ट होगा।
अगला यहाँ से सड़सठ नंबर प्रश्न है कि गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना कब की गई थी? तो खालसा पंथ की स्थापना यह पूछा गया कब की गई थी, तो यह किया गया था सोलह सौ निन्यानवे में। गुरु गोविंद सिंह द्वारा जो है खालसा पंथ की जो स्थापना है सोलह सौ निन्यानवे में किया गया और गुरु पद को समाप्त गुरु गोविंद सिंह ने ही किया था। ठीक, गुरु यहाँ पे जो गुरुवाणी की रचना गुरु गोविंद सिंह ने ही किया था, ये भी आपको याद रखना है। कांग्रेस ने किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस मनाया? तो यह मनाया गया था पूर्ण स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी 1930 को। अगला है कि भारतीय वन अधिनियम पारित हुआ, तो यह पारित हुआ अठारह सौ पिचासी में। पृथ्वी द्वारा सौर ऊर्जा प्राप्त करने की विधि कौन सी है? तो वह विधि है विकिरण। अगला यहाँ से इकहत्तर नंबर प्रश्न के चक्रवात निम्नलिखित में से किस कारण से आता है? चक्रवात जो है आपको निम्न दाब के कारण से आता है। देखिए, जब पृथ्वी गर्म होती है तो ठंडी हवा भी गर्म होकर ऊपर उठती है, ठीक, और ऐसी स्थिति में जो है जब निम्न दाब का क्षेत्र बन जाता है, खाली जगह को भरने के लिए तेजी से पवन यानी कि जो है हवाएं आती है, जिसे चक्रवात कहते हैं। भारत में निम्नलिखित में से वह कौन सा वन्य जंतु अभयारण्य है जहां गैंडे के संरक्षण की परियोजना चल रही है? तो वह है काजीरंगा। ठीक, काजीरंगा ये जो नेशनल पार्क है ये कहाँ है? काजीरंगा नेशनल पार्क भी आपको उत्तराखंड में है। ठीक, अगला यहाँ से तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि भाखड़ा नंगल बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बना है? तो यह जो बांध है सतलज नदी पर बना है। 1905 के जो बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? तो उस समय जो वायसराय थे वह लॉर्ड कर्जन थे। लॉर्ड कर्जन का जो शासनकाल था वह अठारह सौ निन्यानवे से लेकर के 1905 तक था। अगला यहाँ से पिचहत्तर नंबर प्रश्न है कि हर्ष का राज्य कवि कौन था? तो हर्ष का राज्य कवि जो है बाणभट्ट था। संत कबीर के गुरु कौन थे? संत कबीर के गुरु कौन थे? तो वह रामानंद थे। अगला प्रश्न हम लोग का कि कितने यमोत्तर के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा निर्धारित की जाती है? तो ये निर्धारित की जाती है 180 डिग्री। प्रश्न है कि कितने यमोत्तर के साथ अंतर्राष्ट्रीय जो दिनांक रेखा निर्धारित की जाती है तो 180 डिग्री यमोत्तर के साथ। किस यहाँ यह किसने कहा कि मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्राणी है? तो यह कहा गया था अरस्तु के द्वारा। यह अरस्तु का कथन है। ठीक, अगला यहाँ से उनासी नंबर प्रश्न के सूची वन को जो आपको सूची टू के साथ सम्मिलित करना है। तो ये जो राष्ट्रीय गीत है, यह आपका कहाँ से? ये राष्ट्रीय गीत हम लोग का वंदे मातरम है। राष्ट्रीय गान तो गान में हम लोग का ये जन गण मन होगा, ठीक है। यहाँ से ऑप्शन डी देख लीजिए, जन गण मन होगा। और राष्ट्रीय प्रतीक की बात करें तो ये हम लोग का कौन सा होगा? राष्ट्रीय प्रतीक जो है वह अशोक स्तंभ है और राष्ट्रीय नारा जो है वह सत्यमेव जयते है, ठीक। इसमें कूट भाषा में देना है तो ऑप्शन यहाँ से हम लोग जो है सी को दे दीजिएगा। अगला यहाँ से प्रश्न अस्सी नंबर है कि भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है किसमें? तो वैध जो प्रभुसत्ता है ये संविधान में निहित है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्यों के निवृत्त होने की अवधि क्या है? तो यह अवधि है प्रति दो वर्ष। यहाँ पर राज्यसभा के जो एक तिहाई सदस्य है उसको प्रति दो वर्षों में निवृत्त कर दिया जाता है। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक क्षेत्र का तात्पर्य किससे है? तो प्राथमिक क्षेत्र यानी कि जो इसका संबंध जो है कृषि से है, ठीक। द्वितीय और तृतीय क्षेत्र में क्रमशः आपका उद्योग और सेवा क्षेत्र आता है। इनमें कौन सी फसल जो है सूखा असहिष्णु फसल है? तो हम लोग का इसमें जो बाजरा का फसल है ये सूखा सहिष्णु फसल है। अगला प्रश्न यहाँ से चौरासी नंबर है कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1935 में। नेक्स्ट प्रश्न, और यहाँ से हम लोग रिजर्व बैंक के बात में बारे में बात करते हैं तो आरबीआई एक्ट जो है ये कब लाया गया था? तो 1934 में लाया गया था। और आरबीआई का जो मुख्यालय है वो मुंबई में है। आरबीआई मौद्रिक नीति की घोषणा करती है। लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो यह समझौता 1916 में हुआ। अगला यहाँ से छियासी नंबर के प्रसिद्ध जो दिलवाड़ा मंदिर स्थित है तो ये दिलवाड़ा मंदिर आपका राजस्थान में है। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? हॉकी इंडिया के अध्यक्ष जो है ज्ञानेंद्रो निगेम्बम है। कौन? ज्ञानेंद्रो निगेम्बम है। अठासी नंबर प्रश्न के 1945 में यूएनओ के गठन के समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी? तो इसकी संख्या जो थी वह इक्यावन थी। मौसम शब्द है कि मानसून के अर्थ में इनमें से किस भाषा से संबंधित है? तो ये जो मौसम शब्द है यह संबंधित है अरबी भाषा से, ठीक। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का नब्बे नंबर है कि इनमें से किसे खाए एक खाने पर सॉरी इनमें से जो है किसे खान एक खाना की उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो यह था बैरम खां को। बीस सूत्री कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया? तो यह प्रारंभ किया गया पंचम पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। ये जो पंचम पंचवर्षीय योजना है 1974 से 78 तक चला। इसमें हमको जो है बीस सूत्री जो है कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश बंदरगाह विहीन है, यानी कि बंदरगाह नहीं है? तो हम लोग का राइट आंसर होगा ये जो कजाकिस्तान है, इसमें कोई बंदरगाह नहीं है। अगला यहाँ से हम लोग का 93 प्रश्न है कि राजमाता कर्णवती कहाँ की शासिका संरक्षिका थी? तो वह थी चित्तौड़ की। अखिल भारतीय कांग्रेस का जो है वस्तुविद माना जाता है किन को? ये वस्तुविद माना जाता है एओ ह्यूम को। प्रारंभिक उदारवादियों की राजनीतिक चरण माना गया है किन को? तो ये राजनीतिक चरण जो है अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ पाँच को माना गया है। अगला यहाँ से छियानवे नंबर प्रश्न है कि लोक लेखा समिति का जुड़वा बहन कहा गया है? तो ये जुड़वा बहन कहा गया है प्राकलन समिति को। लोक लेखा समिति का जुड़वा बहन प्राकलन समिति को कहा गया है और प्राकलन समिति में जो है लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं। अंगुत्तर निकाय में बिहार के कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो इसमें जो है तीन, याद रखिएगा, अंगुत्तर निकाय में बिहार के तीन जो है महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। अगला यहाँ से अंठानवे नंबर प्रश्न है कि पेरिस में स्थित international institute of educational planning संयुक्त राष्ट्र के किस संगठन का अंग है? तो यह अंग है यूनेस्को का। भूकंप तरंगों का वेग तथा स्थान ज्ञात करने के लिए किस यंत्र का जो उपयोग किया जाता है? तो इसमें आपका सिस्मोग्राफी का उपयोग किया जाता है। अगला यहाँ से हम लोग का सौ नंबर प्रश्न है जो कि सेट आठ का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है कि स्थलीय गोलार्ध किसे कहते हैं? यहाँ पर स्थलीय गोलार्ध कहते हैं, किसे कहते हैं? तो उत्तरी गोलार्ध को जो स्थलीय गोलार्ध कहा जाता है और जो उस, ये जो उत्तरी गोलार्ध में साठ प्रतिशत जो है भाग वो स्थल भाग है। कितना? उत्तरी गोलार्ध में साठ प्रतिशत जो स्थल भाग है और उत्तरी गोलार्ध में जो चालीस प्रतिशत जल भाग है। चलिए तो यहाँ तक हम लोग का जो है सेट आठ कंप्लीट हो गया। अब हम लोग का यहाँ से जो है टेस्ट सीरीज नौ शुरू होता है और पहला प्रश्न रहा, प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं जो है की ओर गुरुत्वाकर्षण होती है? तो यह बताया गया था ब्रह्मगुप्त के द्वारा। ऑप्शन डी सही होगा, ब्रह्मगुप्त के द्वारा ये बताया गया। ऊष्मा किस प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र गति से जो है स्थानांतरित होती है? तो यह स्थानांतरित होती है विकिरण से। प्रश्न है कि ऊष्मा जो किस प्रक्रिया से? तो विकिरण से।
तीसरा प्रश्न है कि निम्न में कौन सा धातु, यहाँ पर जो कौन सा विद्युत अचुंबकीय है? तो इसमें से जो जस्ता है ये विद्युत का अचुंबकीय है। चौथा प्रश्न है कि पूरे भारत में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस किस व्यक्ति की जयंती पर मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती पर। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का पाँचवें नंबर के केरल की राजकीय भाषा कौन सी है? तो केरल की राजकीय भाषा जो है वो मलयालम है। ऑप्शन हम लोग का सी सही होगा, मलयालम है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का जो ग्यारह नंबर से प्रश्न शुरू होता है। प्रश्न कह रहा है कि एक रेडियो सक्रिय स्रोत से उत्सर्जित अल्फा, बीटा और गामा किरणें जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर मोटी एल्यूमिनियम की चादर में से भेजी जाती है तो बाहर जाने वाली जो विकिरण, तो इसमें बाहर जाने वाली जो विकिरण होगी वह केवल गामा और बीटा होगी। कौन सी? केवल जो है गामा और बीटा किरणें ही जो बाहर जाने वाली विकिरण होगी। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का बारह नंबर प्रश्न है कि एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो एल्काइन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N minus two होता है, ठीक। तेरह नंबर प्रश्न के एक रासायनिक अभिक्रिया के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन सा एक जो है सत्य है। चार है, पहला है कि अणुओं की कुल संख्या अपरिवर्तित रहती है, दूसरा है कि ग्राम अणुओं की कुल संख्या वही रहती है, तीसरा है कि कुल द्रव्यमान में परिवर्तित नहीं होता है, और अभिक्रियाशाली, यहाँ पर अभिक्रियाशाली अणुओं की कुल संख्या उत्पादन अणुओं की कुल संख्या के बराबर होती है। तो इसमें कौन सा सत्य है? इसमें सत्य है कि कुल द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होता है। ऑप्शन हम लोग का इसमें सी सही है। अगला प्रश्न यहाँ से कि न्यूक्लियोटाइड निम्नलिखित का संयोग है, तो यह संयोग है शर्करा, फॉस्फेट और नाइट्रोजन क्षारक, इन तीनों का जो ये संयोग होता है। प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रक्रियाओं में कौन सी प्रतिक्रिया जो है वो ऊष्माशोषी है? तो इसमें ऊष्माशोषी यहाँ पर एन ए टू ओ टू और इक्वल है टू एच एन ओ, ये जो प्रक्रिया है यह ऊष्माशोषी प्रक्रिया है। इस देखिए ऊष्माशोषी वे रासायनिक अभिक्रियाएं हैं जिसमें ऊष्मा का जो अवशोषण होता है उसे ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं कहते हैं। अगला पॉइंट यहाँ से हम लोग का सोलह नंबर है, प्रश्न कह रहा है कि तैरती चलती है इसलिए नाव को डॉट डॉट कहते हैं, तो रिक्त स्थान में कौन सा जो शब्द आएगा? तो इसमें शब्द आएगा हम लोग का तारणी। देखिए यहाँ पर तैरती तैरती चलती है इसलिए नाव को जो है तारणी कहते हैं। संज्ञा की विशेषता बताने वाला शब्द डॉट डॉट कहलाता है, तो यह कहलाता है नाम विशेषण।
अठारह नंबर प्रश्न हम लोग का कि उसने चित्र देखा, यह वाक्य डॉट में है, तो यह जो वाक्य है भूतकाल में है। अपसर है, सॉरी आसरा है, आसरा शब्द का तत्सम शब्द लिखिए, क्या होगा? आसरा का तत्सम जो होगा वो आश्रय होगा। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से बीस नंबर प्रश्न हम लोग का कि इनमें से सही विन्यास शब्द चुनिए। सही विन्यास शब्द इसमें से हम लोग का ये जो विद्यार्थी का प्रोनाउंसिएशन है ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी। अगर कोई वस्तु दूसरी वस्तु को आकर्षित करता है तो दूसरे वस्तु पर आवेश होगा, तो दूसरे वस्तु पर जो आवेश होगा शायद धनात्मक या फिर ऋणात्मक या फिर शून्य, इन तीनों में से कोई भी जो है आवेश हो सकता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब किस प्रकार से प्रभावित होगा जब उसके यहाँ पर जब इसके ऊपरी भाग को किसी काले रंग के पेपर से ढक दिया जाता है, जैसे कि इस प्रकार से ढका गया है, तो ये कैसा प्रभावित होगा? यह प्रभावित होगा प्रतिबिंब की जो चमक होगी वो थोड़ा घट जाएगी। ऑप्शन सी देख लीजिए, प्रतिबिंब का जो चमक होगी वो घट जाएगी। अगला यहाँ से तेईस नंबर प्रश्न है कि सौर ऊर्जा जो पृथ्वी की सतह तक पहुँचती है वह सामान्यतः किस रूप में होती है? तो यह सामान्यतः जो है ऊष्मीय तरंग एवं दृश्य प्रकाशीय दोनों के रूप में होती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि वेग समय ग्राफ ए वी प्रदर्शित करता है किसी वस्तु का, तो ए वी जो प्रदर्शित करता है यह किसी वस्तु का, इनमें से हम लोग का कोई नहीं है, इनमें से हम लोग का जो है कोई नहीं होगा। वेग जो होता है वेग समय ग्राफ किसी वस्तु का सरल रेखाओं तथा समय अक्ष के समानांतर हो तो त्वरण शून्य होता है और ऐसे वस्तु का जो वेग एक समान होता है। इसमें जो कोई भी विकल्प आपका सही नहीं है। अगला पच्चीस नंबर प्रश्न है, प्रश्न के यदि वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय का समानुपाती होता है तो यह कहा जाता है कि वस्तु की गति, तो वस्तु की जो गति होगी वह नियत चाल से होगी, नियम चाल से होगी। संवेग माप है किसका? संवेग माप है गति के परिमाण का। अगला यहाँ से सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि मैट्रिक पद्धति में, मैट्रिक पद्धति में जो है बल की गुरुत्वीय मात्रक निम्न में से कौन है? तो इसमें से हम लोग का केजी और यहाँ पर जो है केजी वाट जो है यह मैट्रिक पद्धति में बल का गुरुत्वीय मात्रक है। यहाँ पर देखिए केजी इंटू है, यहाँ पर जो है दशमलव का मतलब, यहाँ से जो ये जो दशमलव का मतलब है ये इंटू है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का अट्ठाईस नंबर है। प्रश्न के गुरुत्व एक विशेष स्थिति है किसका? तो एक विशेष स्थिति है यह गुरुत्वाकर्षण का।
अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का उनतीस नंबर प्रश्न है कि यदि किसी वस्तु का घनत्व नौ सौ इक्यासी किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब है तो यह जल में क्या होगा? तो यह जल में जो है वह तैरेगा। इसका यहाँ सॉरी इस यहाँ पर इकाई लंबाई से गुजरने वाले तरंग की संख्या को कहते हैं, तो उस संख्या को जो है तरंग संख्या कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का इकतीस नंबर से ये गणित का प्रश्न है और आपका जो इकतालीस नंबर से प्रश्न है, यह प्रश्न कह रहा है कि रानी पद्मावती का यहाँ पर जो रानी पद्मावती का संबंध किस शहर से है? तो उनका संबंध जो है वो चित्तौड़गढ़ से है, ठीक। अगला प्रश्न है कि वर्तमान परिसर से पहले भारत का उच्चतम न्यायालय कहाँ से संचालित किया जाता था? तो यह संचालित किया जाता था संसद भवन से। अगला प्रश्न है कि बिंदुसार के शासन काल में अशोक को किस अंचल का जो है प्रशासक बनाया गया था और वह था? तो यह उसको प्रशासक बनाया गया था उनको तक्षशिला और उज्जैन की। उत्तर भारत में गणतंत्र एवं राजतंत्र यानी कि महाजन पद समूहों की स्थापना हुई, तो यह स्थापना हुई छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, ठीक, याद रखिएगा। उत्तर भारत में जो गणतंत्र और राजतंत्र महाजन पद समूहों का जो स्थापना हुई है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई। अगला पॉइंट यहाँ से पैंतालीस नंबर है कि किस शासक ने अपने को देवताओं का प्रिय कहलवाया? तो यह कहलवाया गया था अशोक के द्वारा। पानीपत के प्रथम युद्ध में लोधी वंश का पतन हो गया तथा इसके परिणाम स्वरूप बाबर के नियंत्रण में एक बहुत बड़ा भूभाग आ गया। वह भूभाग फैला था, तो वह जो भूभाग था वह दिल्ली से आगरा तक फैला हुआ था, ठीक। पानीपत का जो फर्स्ट युद्ध है यह आपको 1526 में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का सैंतालीस नंबर है कि दीफू दर्रा कहाँ स्थित है? दीफू दर्रा पूछा गया है कि कहाँ स्थित है, तो यह स्थित है हिमा अरुणाचल प्रदेश में, हिमाचल नहीं अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन बी हम लोग का सही होगा, ठीक। रोह यहाँ पर रोहतांगला दर्रा कहाँ है? रोहतांग दर्रा, तो वो भी आपका हिमाचल प्रदेश में है, ठीक। और एक है माना दर्रा, तो ये उत्तराखंड में है। और नेक्स्ट जो एक दर्रा है जलेपला दर्रा, वह आपका सिक्किम में है। चलिए अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि इफेड्रा पौधों को किसके अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है? तो यह वर्गीकृत किया गया है अनावृत बीजी के अंतर्गत। All India Trade Union Congress के बम्बई अधिवेशन की जो अध्यक्षता है ये किसने की थी? तो यह अध्यक्षता किया गया था लाला लाजपत राय के द्वारा, यानी कि उन्होंने ही इसकी अध्यक्षता की है। जो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन है इसका जो प्रथम अधिवेशन है यह 1920 में हुआ था।
पचास नंबर प्रश्न है कि चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं? तो चट्टानें जो है यह होती है आपका तीन प्रकार के, अग्नेय, अवसादी और कायांतरिक चट्टानें। भारत का सबसे पहला जल विद्युत कारखाना ये कहाँ स्थापित किया गया और कब स्थापित किया गया? तो ये शिव समुद्रम में और 1902 में स्थापित किया गया। भारत में सीमेंट का उत्पादन सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो सीमेंट का जो उत्पादन है यह मद्रास में प्रारंभ हुआ था, ठीक। मद्रास में जो है इसके पहले कारखाना 1904 ईस्वी में जो इसकी स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है कि सूर्य के सबसे पास कौन सा ग्रह है? देखिए सूर्य के पास जो है सबसे वह बुध ग्रह है। पृथ्वी की भूपर्पटी के पदार्थों या सतह के कठोर भाग को क्या कहते हैं? तो इस कठोर भाग को चट्टानें या फिर सिल कहते हैं। अगला प्रश्न हम लोग का यहाँ से पचपन नंबर है कि भूकंप का सर्वाधिक प्रभाव डॉट डॉट पर होता है। तो सबसे अधिक जो भूकंप का प्रभाव होता है वह अधिक केंद्र पर होता है। देखिए भूकंप का जो सर्वाधिक प्रभाव है तो अधिक केंद्र पर होता है और भूकंप के ठीक ऊपरी पृथ्वी की सतह पर जो स्थित बिंदु को ही अधिक केंद्र कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। भूकंप के उद्भव स्थान को जो उसका केंद्र कहते हैं। सुनामी लहरें अधिक सक्रिय रहती है, तो ये अधिक सक्रिय रहती है पश्चिमी प्रशांत महासागर में। अगला प्रश्न हम लोग का है कि भंजन की प्रक्रिया में चट्टाने का विघटन हो, यहाँ पर जो है विघटन होने लगता है तथा चट्टानें टूटकर बिखरने लगती है। तो ये जो चट्टानें टूटकर बिखरने लगती है ये छोटे-छोटे टुकड़ों में बिखरने लगती है। ऑक्सीडेशन की क्रिया निम्नलिखित किस प्रकार की चट्टानें अपघटित होती हैं? तो इसमें जो है लौह युक्त चट्टानें जो है वो अपघटित होती है। विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी, तो वह रिफ्ट घाटी है जॉर्डन नदी की घाटी, जो कि ये सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का साठ नंबर है। प्रश्न है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो याद रखिएगा प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करते हैं। प्रधानमंत्री ऐसे सदस्यों को जो है राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं जो बहुमत लोकसभा में रहते यहाँ पर रखते हैं और प्रधानमंत्री के सलाह से जो है राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। इसमें पूछा है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं, तो राष्ट्रपति। अगला यहाँ से इकसठ नंबर प्रश्न है, ये कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में कौन से जो है सत्य है। देखिए इसमें से जो सत्य कथन है कि राष्ट्रपति अपने कार्यों के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। और चौथा जो है कि केवल संसद ही उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटा सकती है। ये दोनों कथन जो है सत्य है, बाकी जो यहाँ पर पहला और तीसरा है वो गलत है।
अगला बासठ नंबर प्रश्न है कि केंद्रीय मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता जो है प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। प्रधानमंत्री की जो अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक होती है और राष्ट्रपति के जो अभिभाषण मंत्रिमंडल तैयार करते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये प्रधान कार्यालय जो है ये न्यूयॉर्क में स्थित है। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। अगला प्रश्न पैंसठ नंबर है कि भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या का, यहाँ पर संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? तो यह संख्या जो है भारत के संसद के पास है न्यायाधीशों को बढ़ाने का। संविधान सभा के लिए चुनाव कब निश्चित हुआ? यहाँ पर जो निश्चित हुआ तो यह निश्चित हुआ 1946 में, यानी कि जो जुलाई जुलाई 1946 में। अगला यहाँ से प्रश्न सड़सठ नंबर है कि किसी तार में धारा प्रवाहित करने से उसमें जो चुंबकीय गुण आ जाने के लिए आवश्यक है कि तार का जो पदार्थ होना चाहिए, तो वह तार का जो पदार्थ होना चाहिए कोई भी विद्युत सुचालक पदार्थ होना चाहिए, तभी उसमें जो है धारा प्रवाहित आ जाती है। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि सूर्य की सतह का लगभग टेम्परेचर यानी कि जो ताप होता है वो कितना होता है? तो ये आपको 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक, अगला पॉइंट है कि आर वन तथा are to प्रतिरोध के तार श्रेणी के यहाँ पर जो तार जो श्रेणी क्रम में जोड़ा गए हैं तो उनका परिणामी प्रतिरोध होगा कितना? उसका जो प्रति परिणामी जो प्रतिरोध होगा वह R one plus R two होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का यह प्रश्न कह रहा है कि यदि किसी तार की लंबाई और त्रिज्या आर और जो विशिष्ट प्रतिरोध के हो तो उसका प्रतिरोध होगा, तो उसका जो प्रतिरोध होगा के एल प्रति पाई आर स्क्वायर होगा। कितना? के एल प्रति आई, यहाँ पर जो प्रति पाई आर स्क्वायर होगा। ठीक, प्रश्न के पहली बार देश में ही बनाए गए भारतीय सुपर कंप्यूटर का इनमें से कौन सा नाम है? तो उसका नाम है परम। ऑप्शन आप लोग याद रखिएगा, उसका नाम है परम। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से बहत्तर नंबर है कि प्रदूषित हवा में निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण यहाँ पर जो किसकी उपस्थिति के कारण है बुखार होता है, यहाँ पर एक बुखार का नाम है है बुखार, तो ये किसकी उपस्थिति के कारण होता है हवा में? तो परागकण की उपस्थिति के कारण होता है। एक तत्व एम का जो है परमाणु क्रमांक तीस है तथा दूसरे तत्व एन का जो परमाणु क्रमांक है वो पंद्रह है, तो एम और यहाँ पर जो एम तथा एन के संयोग से बने यौगिक का संभावित अणुसूत्र होगा कितना? तो इसका जो संभावित अणुसूत्र होगा वह एम क्यू, यहाँ पर जो है एम के बेस में थ्री और एन के बेस में आपका जो है दो होगा, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन डी याद रखिएगा, एम थ्री और एन टू होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौहत्तर नंबर है कि यदि कॉर्क और पत्थर के टुकड़े को एक साथ बांधकर जल में तोला जाए तो दोनों ही सम्मिलित तोल, यहाँ पर जो दोनों ही सम्मिलित तोल पत्थर के टुकड़ों की ही जल में जो है तोल से क्या होगा? प्रश्न है कि यदि कॉर्क और पत्थर के टुकड़े को एक साथ बांधकर जल में तोला जाए तो दोनों ही सम्मिलित तोल पत्थर के टुकड़ों की जल में जो है तोल से क्या होगा? तो यह होगा कुछ कम होगा। जल एवं अघुलनशील पदार्थों की मिश्रण के भारी अघुलनशील घटकों का जो नीचे बैठ जाना कहलाता है, तो यह कहलाता है अवसादन। ऑप्शन याद रखिएगा, ये अवसादन कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न छिहत्तर नंबर है, प्रश्न करें कि बैठक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो बैठक शब्द में जो है अक पढ़ते हैं, ठीक, बैठ अक है। ऋषि की गाय बहुत दूध देती है, वाक्य में जो है रेखांकित यानी कि जो है बहुत ये शब्द है, ये शब्द किस विशेषण का उदाहरण है? तो यह उदाहरण है परिमाण बोधक का। अगला प्रश्न हम लोग का है कि जब कर्ता एक एक क्रिया समाप्त कर उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रविष्ट होता है तब पहली क्रिया क्या कहलाती है? तो पहली क्रिया जो है वह पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। उत्कंठित का पर्यायवाची नहीं है क्या? उत्कंठित का जो है अभिलाषा इसका पर्यायवाची नहीं होगा। अगला अस्सी नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा विलोम युग्म, यहाँ पर जो विलोम युग्म नहीं है, जैसे कि सदाचारी का दुराचारी, सम का विषम, सार्थक, यहाँ पर जो सार्थक का विरोधी और समिष्ट का जो है वह इष्ट है, कौन सा नहीं होगा? इसमें हम लोग का ये जो सदाचारी का ये दुराचारी दिया गया है ये इसका विलोम नहीं होगा। सदाचार का जो सही विलोम होता है वो दुराचार होता है। एन बटे हजार एन ए ओ एच विलयन का जो है पी एच मान होगा, तो इसका जो पी एच मान है वह आपका ग्यारह होगा, ठीक।
नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का बिरासी नंबर प्रश्न है कि मेढक गतिशील कीड़ों को बड़ी शीघ्रता से पकड़ लेता है, ऐसा क्यों? तो वही उसकी जो गीली चिपचिपी जीभ सामने जुड़ी रहती है और पीछे जो है स्वतंत्र रहती है, इसलिए वो शीघ्रता से जो है और आसानी से पकड़ लेता है। ऑप्शन बी करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अंतःकोशिकीय पाचन से संबंधित कोशिकीय संरचना है, तो वह संरचना है लाइसोसोम। केंचुआ और बिच्छू में सामान्य रूप से विद्यमान है, तो इसमें जो सामान्य रूप से विद्यमान होता है खंडन शरीर। पुष्पक्रम जो पूर्ण रूपेण एक संयुक्त फल के रूप में विकसित होता है और वह है, तो वह है आपका हाइपेंथोडियम है। क्या है? हाइपेंथोडियम है। डीएनए में पाई जाती है क्या? तो डीएनए में जो है आपका पेंटोज शर्करा पाई जाती है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि वातावरण के संदर्भ में जीवों का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा को कहते हैं, तो उस शाखा को पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। जो हार्मोन ऋतु के अनुसार प्रजनन करने वाले प्राणियों के नरों में, यहाँ पर नरों में गौण लैंगिक लक्षण उत्पन्न करता है, कौन सा वह आपका कौन सा हार्मोन है? तो उस हार्मोन का नाम है टेस्टोस्टेरोन है, ठीक, यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन। अगला यहाँ से उनासी नवासी नंबर है कि प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन क्या होता है? पानी से उत्पन्न होता है। ऑक्सी यहाँ पर जो है प्रकाश संश्लेषण में जो ऑक्सीजन है यह पानी से यानी कि जो है जल से उत्पन्न होता है। अगला है कि इंसुलिन, तो इंसुलिन जो है एक हार्मोन है जो शर्करा के उपापचय में सहायता करता है। अगला यहाँ से हम इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि लाइकेन सहजीवी है जिनमें होते हैं, तो लाइकेन में क्या होते हैं? लाइकेन में जो शैवाल और जो है कवक फंगी होते हैं। विश्व प्रसिद्ध उलांग किस्म की चाय का जो उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो ये जो उलांग किस्म के चाय है इसका उत्पादन जो है ताइवान में किया जाता है। अगला प्रश्न है कि गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित थी? तो यह आधारित है न्यास धारिता पर। किस पर? न्यास धारिता पर जो है गांधीवादी अर्थव्यवस्था आधारित थी। रुपए के अवमूल्यन के यहाँ पर जो है रुपए के अवमूल्यन का यहाँ पर जो संकल्पित लक्ष्य क्या है? यहाँ पर जो संकल्पित जो लक्ष्य है तो वह लक्ष्य है जैसे कि निर्यात के बढ़ावा देना, विदेशी विनिमय यहाँ पर जो विनिमय की प्राप्ति और बढ़ते आय को रोकना उपयुक्त में से सभी होगा।
अगला यहाँ से प्रश्न है कि संघ द्वारा वसूला, यहाँ पर जो है संघ द्वारा वसूल किए गए निम्नलिखित करों में से वह कर कौन सा है जिसे राज्यों को नहीं सौंपा जा सकता है? तो वह कर कौन सा है? वह कर है सेवा कर, जिसे जो है राज्यों को नहीं सौंपा जा सकता है, ठीक। तो यहाँ तक पंचानवे तक कंप्लीट कर लिया और पाँच जो ये प्रश्न है आपका अंग्रेजी का है, तो यहाँ का जो ये सेट नौ था कंप्लीट हो गया और सेट दस को हम लोग देखते हैं। अब हम लोग का यहाँ से जो है टेस्ट सीरीज वो दस शुरू होता है और पहला प्रश्न ये रहा, प्रश्न है कि जितनी तीक्ष्ण आवाज़ उतनी ही ऊंची होगी उसकी, तो उतनी ही उसकी ऊंची क्या होगी, आवृत्ति जो होगी वह ऊंची होगी। इसके इलाज में कीमोथेरेपी का उपयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा कैंसर के जो उपयोग, यहाँ पे जो कैंसर के जो है इलाज में कीमोथेरेपी का उपयोग किया जाता है। तीसरा प्रश्न है कि जब श्वेत प्रकाश ग्लास प्रिज्म से गुजरता है तो निम्न में से कौन सा रंग सर्वाधिक आप यहाँ पर जो अपवर्तित होता है? तो वह नीला रंग जो है वह अधिक अपवर्तित होता है। एक साइकिल चालक जब मोड़ लेता है तब अंदर की तरफ लटकता है, जबकि कार का चालक उसी मोड़ पर बाहर की ओर धकेला हुआ महसूस करता है। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि जो साइकिल सवार और कार की चाल दोनों ही केंद्रीय बल महसूस करते हैं, इसलिए वो जो है कार वाला है वो बाहर की तरफ तथा साइकिल वाला जो है वो अंदर की तरफ जो है धकेला हुआ महसूस करता है। उस पर क्या होता है कि केंद्रीय बल महसूस होता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि साइनस वेनोसस किस प्रकार की रुधिर ले जाता है? तो यह जो रुधिर ले जाता है आपका अशुद्ध रक्त ले जाता है, यानी कि जो अशुद्ध रक्त का परिवहन करता है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का अंग्रेजी का है और आपका सोलह नंबर से जो प्रश्न है, ये प्रश्न है कि सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हो जाएंगे दयानंद सरस्वती। हिंदी साहित्य अकादमी की ओर से सलका सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हिंदी को नई दिशा प्रदान करने के लिए जो है सलका सम्मान दिया जाता है। अगला प्रश्न के दिए गए पद के उचित अलंकार रूप का जो है सबसे अच्छा विकल्प है कौन सा? तो इसमें हम लोग का रघुपति राघव राजा राम है, इसमें आपको जो अनुप्रास अलंकार है। रेखांकित शब्दों के सही अवयव के भेद हैं। तो जैसे कि यहाँ पर सीता के आगे रामा खड़ी है, इसमें जो आपका रेखांकित किया गया के शब्द है ये कैसा जो है कैसा अवयव है? तो ये जो है आपका संबंध बोधक अवयव है। ऑप्शन बी याद रखिएगा, ये संबंध बोधक अवयव है।
अगला यहाँ से बीस नंबर प्रश्न हम लोग का है कि उस विकल्प का चयन करें जो प्रत्यय से बना है। तो इसमें हम लोग का जादूगर जो है वो कौन सा, ऑप्शन सी देख लीजिए, जादूगर जो है ये प्रत्यय से बना हुआ है। यदि उच्च तारत्व की ध्वनि को निम्न तारत्व की ध्वनि में बदला जाता है तो क्या घटता है? तो ऐसी क्रिया में जो है उस समय आवृत्ति घटता है, ठीक, याद रखिएगा। जब यदि उच्च तारत्व को धन, यहाँ पर जो उच्च तारत्व की ध्वनि को निम्न तारत्व की ध्वनि में बदला जाता है तो उसमें जो आवृत्ति होती है उसकी वो बदलती है, घटती है। प्रश्न के दोलन करते यहाँ पर जो दोलन करते सरल लोलक की स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होती है तो ये अधिकतम होती है किनारों के स्थिति पर। जैसे कि ये आपका एक लोलक हो गया, ये ऐसे इस प्रकार से लटका हुआ है और जब ये दोलन करता है तो यहाँ पर और यहाँ पर जो होगा वह स्थितिज ऊर्जा जो है वो अधिकतम होगा, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से तेईस नंबर है कि मोटर गाड़ियों के पुर्जों पर क्रोमियम की प्लेटिंग की जाती है, क्योंकि क्रोमियम तथा जल का जो स्पर्श कोण होता है वह 90 डिग्री से अधिक का होता है, इसलिए क्रोमियम का ही प्रयोग किया जाता है। उष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है जी? तो इसका उस पारा हो जाएगा, उष्मा का जो सर्वोत्तम चालक तो पारा। पच्चीस नंबर प्रश्न की ऊर्जा वहन नहीं करती है तो यह जो है अप्रागमी तरंगे, यहाँ पर जो अप्रागमी तरंगे जो ये ऊर्जा गमन यहाँ पर जो ऊर्जा वहन जो है नहीं करती है। यदि अभिलंब बल को दोगुना कर दे तो घर्षण गुणांक का मान होगा, तो इस समय घर्षण गुणांक का जो मान होगा वह अपरिवर्तित होगा। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का सत्ताईस नंबर है। यह प्रश्न कह रहा है कि पाँच लीटर बेंजीन का भार, पाँच लीटर जो बेंजीन होता है उसका भार जो होगा वह आपका गर्मी तथा सर्दी दोनों के मौसम में ही बराबर होगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि यदि किसी स्प्रिंग से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो स्प्रिंग में होगा, तो स्प्रिंग में जो होगा वह प्रसार होगा। क्या होगा? प्रसार। उत्तल लेंस की फोकस दूरी सबसे अधिकतम होगी, तो उसकी जो फोकस दूरी अधिकतम होगी या लाल प्रकाश के लिए अधिकतम होगी। अगला प्रश्न हम लोग का है कि एक वस्तु की निश्चित दिशा में चाल नियत है तो क्या होगा? चाल नियत है तो उसका जो नियत वेग होगा, ठीक, ऑप्शन सी याद रखिएगा, उसका जो नियत होगा वो वेग होगा। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का इकतीस नंबर है। ये प्रश्न के पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? तो ये वल्लभाचार्य ने किया था।
शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो इसका कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। हिंदू विधि पर एक पुस्तक जो मिताक्षरा किसने लिखे? तो ये मिताक्षरा जो पुस्तक है यह लिखा गया है विज्ञानेश्वर के द्वारा, ठीक। बीज की बुआई के समय सामान्यतः निम्न में से किस उर्वरक का जो है प्रयोग किया जाता है? तो बीज बुआई के समय जो है इसमें नाइट्रेट का जो है प्रयोग किया जाता है, ठीक। नाइट्रेट का प्रयोग बीज की बुआई में किया जाता है, जिससे पौधों में वृद्धि और फल लगने में जो है मदद मिलती है। पोटाश एक होता है, तो पोटाश जो होता है यह पौधों की वृद्धि एवं पोषक प्रदान करता है। अगला प्रश्न पैंतीस नंबर है कि वॉशिंग सोडा, धोने का सोडा क्या है? तो यह जो है आपका सोडियम कार्बोनेट है। कनिष्क ने किसको प्रोत्साहन दिया था? तो उनके द्वारा जो है महायान और बौद्ध धर्म को जो है प्रोत्साहन दिया गया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्न में से संबंधित है, तो यह संबंधित है ओजोन अवक्षय से। भारत में थोक कीमत सूची की एक असुविधा कौन सी है? एक असुविधा पूछा गया कि कौन सी है, तो यह जो है वह जो है सेवा विभाग के लिए पर्याप्त नहीं है, यही इसका जो है असुविधा है। अगला है कि नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो नीली क्रांति जो है आपका मत्स्य उद्योग से संबंधित है। मत्स्य उत्पादन में जो चीन का जो है इसमें प्रथम स्थान है और भारत में जो है पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक मछली का उत्पादन किया जाता है। भारत में किस किस्म की कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है? तो भारत में जो है आप यहाँ पर अरेबिका, ठीक याद रखिएगा, भारत में जो कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है वो अरेबिका किस्म का कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का, वह गैस जो नोबेल गैस कहलाती है, तो नोबेल गैस किसे कहते हैं? हीलियम को जो है नोबेल गैस कहा जाता है। आवर्त सारणी के शून्य वर्ग में जो है छह तत्व है जिससे निष्क्रिय गैस यानी कि जो है नोबेल गैस कहते हैं, जैसे कि एच ई हो गया, एन ई हो गया, ए आर हो गया, के आर हो गया, एक्स ई हो गया और आर एन की रेडॉन हो गया। तो ये सभी जो गैसें हैं ये अक्रिय गैसें हैं। चलिए अगले यहाँ पर जो बयालीस नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा तत्व स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है? तो स्वतंत्र अवस्था में ये सल्फर, सल्फर जो है ये पाया जाता है। अगला यहाँ से हम लोग का तैंतालीस नंबर प्रश्न है। यह प्रश्न करें कि सूक्ष्म जीवाणुओं से प्राप्त वे तत्व जो यहाँ पर वे तत्व कौन से हैं जिनका उपयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है। तो इसमें राइट आंसर होगा प्रतिजैविक का जो प्रयोग है ये सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है। सर्विस स्टेशनों पर मोटर कारों की जाने वाली प्रदूषण जांच द्वारा निम्नांकित में किसकी जांच व अनुमान किया जाता है? तो इसमें अनुमान जो है और जांच किया जाता है सीसा और कार्बन का। याद रखिएगा, सर्विस स्टेशनों पर जो मोटर की की जाने वाली जो प्रदूषण जांच होती है उसमें सीसा और जो है कार्बन कण की जो है जांच की जाती है। अगला प्रश्न के निम्नलिखित में से किसने ढोल की तेज आवाज के साथ एक महिला का अपने पति की चिता के साथ स्वतः को जला लेने दृश्यों का जो है भयानक चित्रण किया है? तो यह भयानक जो चित्रण किया गया है इब्न बतूता के द्वारा किया गया है। औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया क्योंकि क्योंकि यहाँ पर जो उसका कारण है कि उससे उसके शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े, इसलिए वो औरंगजेब जो है वो ज़्यादा भवन का निर्माण नहीं कर पाया। चलिए अगला प्रश्न है कि शाहजहाँ का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये आपका शाहजहाँ का मकबरा पूछा गया कहाँ है, तो यह आपका आगरा में है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का सबसे बड़ा जो रिफाइनरी है ये कहाँ स्थित है? तो सबसे बड़ा जो रिफाइनरी है ये हल्दिया में है, ठीक है, याद रखिएगा। हल्दिया जो तेल शोधक कारखाना है ये पश्चिम बंगाल में है। और ये जो इंडिया ऑयल कॉरपोरेशन है इसकी स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कर सुधार समिति का गठन किया था? किसकी अध्यक्षता में पूछा गया है? तो ये राजा जे चेलैया के अध्यक्षता में जो है किया गया था, ठीक। अगला प्रश्न यहाँ से पचास नंबर है कि निम्नलिखित में कौन से जांच पितृत्व को सुनिश्चित करती है? पितृत्व को सुनिश्चित करती है तो ये जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है ये पितृत्व को सुनिश्चित करती है। अगला इक्यावन नंबर प्रश्न हम लोग का है कि किसके साथ मिलकर नीति आयोग ने महिला उद्यमियों को बढ़ावा देने के लिए जो है भागीदारी की, तो यह किसके साथ मिलकर के पूछा गया है? तो यह मिला गया यहाँ पर व्हाट्सएप के साथ मिलकर के। निम्नलिखित में से कौन सा नाम जो है पांडु पुत्र अर्जुन से संदर्भित है? पांडु पुत्र अर्जुन से पूछा गया है कि संदर्भित है, तो जनार्दन जो है ये नाम संदर्भित है। प्रश्न के भारत में समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का जो उपयोग है निम्न के चुनाव में होता है, तो यह जो होता है राज्यसभा के सदस्य, राज्यों के विधान परिषदों के सदस्य और उपराष्ट्रीय यानी कि जो उपयुक्त में से सभी में जो है समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का प्रयोग किया जाता है।
चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौवन नंबर प्रश्न है कि उस संघ राज्य क्षेत्र का नाम बताइए जहाँ निर्वाचित विधानसभा और मंत्रिपरिषद है, तो वह है पुदुचेरी। अगला है कि भारत पर कुल विदेशी ऋण में सर्वाधिक भाग निम्न में से किसका है? तो सर्वाधिक जो भाग है या सर्वाधिक जो योगदान है यह वाणिज्यिक उधार का है। अगला यहाँ से छप्पन नंबर प्रश्न है कि आईन अकबरी में किस प्रकार की सूचनाएं हैं? तो इसमें सूचनाएं मिलता है अकबर की शासन प्रणाली पर जो है प्रकाश डालता है। हिमालय पर्वत श्रेणी का जो है सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा, तो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा वो जो है काराकोरम दर्रा, ठीक याद रखिएगा। हिमालय पर्वत श्रेणी का जो सर्वाधिक ऊंचाई पर दर्रा स्थित है वो काराकोरम दर्रा जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न अंठावन नंबर की गल्फ स्ट्रीम उत्पन्न होती है, तो ये जो गल्फ स्ट्रीम है ये महासागरीय दबाव से उत्पन्न होती है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वह लंबी नदी है नील नदी। खाद्य प्रसंस्करण तथा संचय द्वारा कौन से पोषक तत्व अधिकांश रूप से जो है प्रभावित होते हैं? तो अधिकांश रूप से प्रभावित होते हैं यहाँ पर अधिकांश रूप से कार्बोहाइड्रेट जो है वो प्रभावित होते हैं। अगला यहाँ से इकसठ नंबर प्रश्न है कि ग्रह अपनी विभिन्न दूरियों पर गतिशील रहते हैं। ग्रह जो है अपनी विभिन्न दूरियों पर, तो ये गुरुत्वाकर्षण तथा अपकेंद्रण बल के द्वारा जो है ये गतिशील रहते हैं अपने विभिन्न दूरियों पर। भारत में स्थित जो है प्रमुख मत्स्य ग्रहण पोताश्रय कहाँ है? ये मत्स्य ग्रहण पूछा गया कि पोताश्रय जो है ये कहाँ है, तो यह है कोचीन में। अगला प्रश्न हम लोग का तिरसठ नंबर है कि सभी जैविक वातावरणीय प्रक्रियाएं विभिन्न जलवायु तथा मौसमी दशाओं में किस परत पर उत्पन्न होती है? तो ये सभी जो होता है ये ट्रोपोस्फीयर पर जो है उत्पन्न होती है। संसद में प्रयुक्त बिल एक अधिनियम बन जाता है कब? तो यह एक अधिनियम बन जाता है राष्ट्रपति की सहमति मिल जाने के बाद जो है ये एक अधिनियम बन जाता है। अगला यहाँ से प्रश्न है कि अलमाटी बांध ये किस नदी पर बना है? तो अलमाटी बांध ये कृष्ण नदी पर बना है। विश्व में सर्वाधिक व्यस्त समुद्री व्यापार मार्ग कौन सा है? सबसे व्यस्त की बात हो रही है तो ये अटलांटिक के महासागर के जो ये समुद्री मार्ग है यह सबसे व्यस्त मार्ग है, ठीक। कथन है कि भारत एक समृद्धशाली देश है जिसमें गरीब लोग निवास करते हैं, इसका तात्पर्य क्या है? तो देखिए इसका जो तात्पर्य है कि देश में मूल्यवान विस्तृत संसाधन है लेकिन उसका उचित जो है प्रकार के दोहन नहीं हुआ है। इसका यही अर्थ है कि भारत एक समृद्धशील, यहाँ पर जो समृद्धशाली देश है और जिसमें जो है गरीब लोग निवास करते हैं।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि organisation for economic cooperation and development का मुख्यालय कहाँ है? ओ ई सी डी का जो मुख्यालय पूछा गया कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है यह पेरिस में है। ऑप्शन आप लोग जो है पी याद रखिएगा, इसका मुख्यालय पेरिस में है। अगला यहाँ से हम लोग का उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस देश में है? तो यह जो है ये इक्वाडोर में, ठीक याद रखिएगा। विश्व का सबसे ऊंची जो ज्वालामुखी कोटोपैक्सी की जो ऊंचाई है ये उन्नीस हज़ार छः सौ तेरह फीट है। कितना? ये फीट में उन्नीस हज़ार जो छः सौ तेरह फीट है ये फीट में है आपका, ठीक याद रखिएगा, ये मीटर में या फिर किलोमीटर में नहीं है। अगला पॉइंट यहाँ से सेवेंटी नंबर है कि विश्व की सबसे जो व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो वह नदी है राइन। देखिए अगला यहाँ से इकहत्तर नंबर से प्रश्न हम लोग का ये गणित का प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से छिहत्तर नंबर से जो प्रश्न है कि भाववाचक की संज्ञा चुने, इन चारों में से भाववाचक संज्ञा कौन सा है जी? देखिए इसमें भाववाचक जो संज्ञा की बात करें तो ये जो वकालत है ये भाववाचक संज्ञा है। सुख दुख का सही समास चुनना है, क्या होगा? सही समास है आपका ये जो सुख दुख है द्वंद्व समास का उदाहरण है, ठीक। चलिए अगला यहाँ से हम लोग का अठहत्तर नंबर के पतन का जो है विरुद्धार्थक शब्द चुनिए, यानी कि जो है विलोम शब्द, विरुद्धार्थक मतलब विलोम, तो पतन का जो होगा वह आपका उत्थान होगा, ऑप्शन ए याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम लोग का है कि माधव मुक्तिबोध जी द्वारा रचित रचना नहीं है, कौन सा? तो इसमें से जो अंधा युग है वो उनके द्वारा रचित नहीं है। पृथ्वीराज रासो किस लेखक की रचना है? तो यह रचना है चंदवर दाई के पृथ्वीराज रासो। अगला पॉइंट इक्यासी नंबर है, ये प्रश्न है कि माउंट आबू के दिलवाड़ा मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो यह निर्माण करवाया गया था सोलंकी ने, यानी कि सोलंकी शासकों के द्वारा करवाया गया था। अगला यहाँ से हम लोग का प्रश्न है कि निम्नांकित में कौन सा स्थान बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है। देखिए यहाँ से ये जो सोमनाथ है यह आपका बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है, ये शिव धर्म से संबंधित है, ठीक। और जो सोमनाथ मंदिर है इसको दस सौ पच्चीस ईस्वी में जो है मोहम्मद गजनवी ने जो है तोड़ा था, ठीक है, भी आपको याद रखना है। और उस समय जो है सोलंकी वंश के शासक जो है भीम वन थे। अगला यहाँ से 83 प्रश्न के निम्नलिखित में किस अधिनियम द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को समाप्त कर दिया गया था? तो ये समाप्त कर दिया गया था अठारह सौ तैंतीस का चार्टर अधिनियम था, इसके तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को समाप्त कर दिया गया। वायुमंडल की ओजोन परत पृथ्वी को बचाती है, तो ये आपको क्लोरोफ्लोरो का है, सॉरी ये जो वायु ओजोन जो परत है आपको पराबैंगनी किरणों से बचाती है, ठीक। ऑप्शन दिया देखिएगा, इसे जो है पराबैंगनी किरणों से बचाती है, ठीक। ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है इससे जो है ओजोन परत को खतरा है, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का पिचासी नंबर है कि विश्व की प्रजातियों व उनके निवास स्थल के जोड़े प्रस्तुत है, गलत जोड़ा बताइए। देखिए इसमें से हम लोग का गलत जोड़ा की बात करें तो ये जो सकाई है ये साइबेरिया की, ये गलत है, ठीक। बाकी जो आपका है सही है। सकाई जिस क्षेत्र में जो है यहाँ पर जो है साइबेरिया, यहाँ से हम लोग का दिया गया है देश का नाम है, तो साइबेरिया क्षेत्र में जो है तारतर जनजाति पाई जाती है, ठीक। यहाँ से पिग्मी जो है कांगो बेसिन, बहु यहाँ पर जो है बहु है, बहु है जो है आपका सऊदी अरब, और एस्किमो जो है उत्तरी अमेरिका का टुंड्रा प्रदेश में, ठीक। और अगला यहाँ से छियासी नंबर है कि निम्नांकित में कौन सा जो है धात्विक खनिज है। देखिए धात्विक खनिज इसमें से जस्ता होगा। निम्नलिखित में कौन सा तत्व लोहे का अयस्क नहीं है? लोहे का अयस्क नहीं है। देखिए ये जो लिग्नाइट है ये लोहे का अयस्क बिल्कुल नहीं है, ठीक। चलिए लिग्नाइट जो है आपका कोयला का एक प्रकार है। और नेक्स्ट प्रश्न हम लोग का है कि गल्फ स्ट्रीम धारा प्रवाहित तो होती है, तो यह प्रवाहित होती है अंध महासागर, यहाँ पर जो अंध महासागर के पश्चिमी तट पर ये प्रवाहित होती है। निम्नलिखित में कौन सा जो नगर है वो जापान का मैनचेस्टर। देखिए जापान का मैनचेस्टर जो है यह ओसाका को कहते हैं, ठीक, याद रखिएगा जापान का जो मैनचेस्टर है ये ओसाका को कहते हैं। और मैनचेस्टर इंग्लैंड में जो है सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है, ये भी आपको याद रखना है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का नब्बे नंबर है कि भारत में सर्वोच्च माना गया है किसको? सर्वोच्च माना गया है संविधान को। जो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जोड़ा गया? तो प्रस्तावना में जो है समाजवाद शब्द, ऑप्शन सी याद रखिएगा, समाजवाद, समाजवाद जो शब्द है उसको जोड़ा गया। और ये जो कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में ये बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में किस संशोधन के परिणामस्वरूप संपत्ति का अधिकार मूल अधिकारियों को सूची से हटा दिया गया? तो यह हटाया गया था आपका जो चवालीसवें संविधान संशोधन के तहत, जो कि यह उन्नीस सौ अठहत्तर उनासी ईस्वी में किया गया था। निम्नलिखित में कौन सा जो निर्वाचन आयोग का कार्य नहीं है? देखिए निर्वाचन आयोग की हम लोग की बात करें कार्य, तो ये उम्मीदवारों का चयन करना ये निर्वाचन आयोग का कार्य बिल्कुल नहीं है। अगला यहाँ से चौरानवे नंबर है कि भूमि से टकरा कर फुटबॉल गेंद ऊपर जो उछलता है, तो क्योंकि यहाँ पर क्यों उछलता है? तो ये उछलता है आपको ऐसा उसके अपने जो प्रत्यास्थ गुण के कारण होता है, इसलिए वो ऊपर उछलता है।
अगला यहाँ से हम लोग का ये पंचानवे नंबर है कि संचायक बैटरी में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग होता है? तो संचायक बैटरियों में सीसा का जो है प्रयोग किया जाता है, ठीक। संचायक दो प्रकार के होते हैं, सीसा संचायक सेल और जो होता है क्षारीय संचायक सेल। और ये जो सीसा संचायक सेल है ये दो पट्टिकाएँ होती है और पट्टिकाएँ ये आपको तनु गंध अम्ल में डूबी रहती है। अगला यहाँ से हम लोग का छियानवे नंबर से जो हम लोग का ये ट्रांसलेट शुरू हो गया, यानी कि जो है आपका ये सौ तक जो पांच प्रश्न ये आपका अंग्रेजी का है। तो यहाँ तक हम लोगों ने जो है जो भी प्रश्न था वो कंप्लीट कर लिए। और चलिए हम लोग जो शुरू करते हैं सेट ग्यारह को। अब यहाँ से हम लोग का जो है टेस्ट सीरीज जो है ग्यारह शुरू होता है। और पहला जो प्रश्न ये रहा, प्रश्न कह रहा है कि मानचित्र पर सागर की लवणता को दर्शाया जाता है। तो मानचित्र पर जो सागर की लवणता होती है उसको आइसोहेलाइन के द्वारा दर्शाया जाता है, ठीक। अगला कि ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति वाला जो प्रसिद्ध मंदिर है ये किस शहर में है? तो यह है आपका सुचिंद्रम में। कहाँ है? सुचिंद्रम में, ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से हम लोग का तीसरा नंबर है कि गुड फ्राइडे किससे संबंधित है? तो ये आपको ईसा की सूली, यहाँ पर देखिए ईसा की जो है सूली पर चढ़ने से संबंधित है गुड फ्राइडे। उत्तर पश्चिम भारत में शरद ऋतु में वर्षा का कारण है। तो शरद ऋतु में जो है वर्षा का कारण जो होता है वो पश्चिमी अवदाब होता है। पांचवा प्रश्न है कि राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है, तो यह संस्थान जो है आपका हैदराबाद में है। ऑप्शन डी याद रखिएगा, यह हैदराबाद में है। और अगला प्रश्न यहाँ से ग्यारह नंबर है, यह प्रश्न कह रहा है कि सल्फाइड अयस्क के सांद्रण हेतु प्रयुक्त विधि कौन सी प्रयुक्त विधि है? तो इसके लिए प्रयुक्त विधि है झाग उत्पादन, ठीक। ऑप्शन आप लोग याद रखिएगा, झाग उत्पादन विधि जो है इसके लिए प्रयुक्त होती है। एड्रीनेलिन एक हार्मोन है जो प्रभावित करती है, तो यह प्रभावित करती है रक्त दाब को। अगला प्रश्न है कि सर रोनाल्ड रॉस ने खोज निकाला है कि क्या, तो उनके द्वारा खोज निकाला गया कि मलेरिया का जो पारागमन ये मच्छरों के द्वारा होता है, ये सर रोनाल्ड रॉस के द्वारा खोज निकाला गया। अगला प्रश्न चौदह नंबर है कि अर्धसूत्रण कोशिका विभाजन की एक प्रक्रिया है, कौन सी? तो इसकी एक प्रक्रिया है कि जो किसी भी विशेष जाति के गुणों की संख्या को जो है संख्या को यहाँ पर स्थिर बनाए रखती है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन जो है कि किसी भी विशेष जाति के गुणसूत्रों की संख्या को जो है स्थिर बनाए रखती है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न कि मेढक के नेत्र गोला का जो कोलाइड स्तर होता है वह कोलाइड स्तर कैसा होता है? वह वर्णक होता है। प्रश्न है कि मेढक के नेत्र गोला का जो कोलाइड स्तर होता है वो वर्णक होता है। दिए गए वाक्य का एक शब्द बताए, जैसे कि दूसरों के ऊपर, सॉरी यहाँ पर दूसरों के उपकार को ना मानने वाला, तो उसके लिए एक शब्द होगा कृत्यधान्य। अगला प्रश्न के रेखांकित पद के उचित कारक को पहचानिए। तो इसमें हम लोग का बोतल में दूध बचा है, इसमें जो रेखांकित में किया गया है ये कैसा शब्द है? तो यह जो शब्द आपका अधिकरण कारक है। सही, यहाँ पर जो क्रिया के सही रूप वाला जो विकल्प है उसको पहचानिए, जैसे कि स्कूल बस पाँच मिनट डॉट डॉट क्या होगा? स्कूल बस जो है ये पाँच मिनट में आएगी। अगला प्रश्न उन्नीस नंबर है। यह प्रश्न कह रहा हम लोग का कि कृपण का सही पूर्ण रूपेण वर्ण विच्छेद, यहाँ पर जो वर्ण विच्छेद है ये क्या होगा? तो कृपण का सही पूर्ण रूपेण जो है वर्ण विच्छेद जो होगा वो होगा क्री प्लस त्रिट और प अ न अ होगा, यानी कि ऑप्शन आप लोग डी देख लीजिए, ये कृपण का वर्ण विक्षेपण है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द पहचानिए, कृष्णा कौन सा शब्द लिखा गया है? देखिए ऑप्शन ए का जो कृष्णा है यह आपका सही लिखा गया है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का है कि एक कण जिसका द्रव्यमान जो है एम और जिस पर पी बल टी समय तक आरोपित होता है तो उसकी जो गतिज ऊर्जा टी समय बाद क्या होगी? उसकी गतिज ऊर्जा जो होगी वो टी समय बाद पूछा गया है कि क्या होगी, तो ये गति जो होगा टी समय बाद पी स्क्वायर टी स्क्वायर बटे टू एम होगा। कितना? पी स्क्वायर टी स्क्वायर और बटे में जो है टू एम होगा, ठीक। इसमें जो आपका बल पी है, द्रव्यमान एम है और त्वरण जो है ए है, तो ए बराबर क्या होता है पी बटे एम ए होगा, तो वेग यहाँ पर अब हो जाएगा वी बराबर ए गुने टी। आपको जो है काइनेटिक एनर्जी पर इसको जो है सॉल्व करना है, ठीक। चलिए निम्न में किससे यहाँ पर जो किससे ध्वनि तरंग गमन नहीं कर सकती, तो ये गमन जो है नहीं कर सकती है निर्वात से, ठीक। अगला यहाँ से प्रश्न है, प्रश्न के निम्न विकल्पों में कौन सा सही है? देखिए इन तीनों में से देखना है कि कौन सा सही है, तो हम लोग का इसमें ऑप्शन जो है बी वाला जो है सही है कि प्रकाश के जो यहाँ पर है सात रंग, ठीक, प्रकाश के सात रंगों का जो मिश्रण है, इन सात रंगों में सबसे जो अधिक तरंग दैर्ध्य जो लाल का है और सबसे जो यहाँ पर कम जो होता है वो सबसे जो कम होता है वो बैंगनी का होता है। तो इसमें हम लोग का जो है विकल्प के हिसाब से जो आपका जो है वी वाला यानी कि पीला, हरा और नीला सही है। यदि आपतन कोण क्रांति कोण के बराबर हो तो अपवर्तन कोण कितना होगा? यदि आपतन कोण क्रांति कोण के बराबर हो तो अपवर्तन कोण पूछा गया कितना होगा? तो अपवर्तन कोण जो है वो 90 डिग्री का होगा। अगला प्रश्न है कि मानव रेटिना यानी कि दृष्टि पटल नेत्र लेंस से कितनी दूरी पर जो स्थिर रहता है? तो यह स्थिर रहता है दो सेंटीमीटर के दूरी पर। विद्युत विभव कौन सी राशि है? ये आपका अदिश राशि है। विद्युत विभव जो होता है ये आपका अदिश राशि है। विद्युत विभव बराबर विद्युत ऊर्जा बटे आवेश होता है, ठीक। विद्युत विभव का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत विभव का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। चलिए अगला कि निम्न में ऊर्जा का सबसे बड़ा मात्रक कौन सा है जी? तो यह किलोवाट घंटा सबसे बड़ा मात्रक है। प्रथम प्रायोगिक सौर सेल का जो निर्माण है ये किस वर्ष किया गया था? तो इसका जो निर्माण है यह उन्नीस सौ चौवन में किया गया। अगला प्रश्न कि दाब बढ़ने पर जो है जल का हिमांक क्या होता है? तो जल का जो हिमांक होता है वो घटता है। गैस में ध्वनि की चाल स्वतंत्र रहती है, तो ये गैसों में जो है ध्वनि की चाल स्वतंत्र रहती है, ये आपको दाब से स्वतंत्र रहती है। अगला यहाँ से हम लोग का इकतीस नंबर जो प्रश्न है ये आपका गणित से प्रश्न शुरू, आपको इकतीस से लेकर के चालीस तक ये दस जो प्रश्न है आपका गणित का है। देखिए इकतालीस नंबर से प्रश्न है कि चतुर्थ बौद्ध संगति का जो आयोजन है ये हुआ था। चतुर्थ बौद्ध संगति का जो आयोजन है ये पूछा गया कब हुआ था? तो ये कनिष्क के शासनकाल में हुआ था, याद रखिएगा। जो जो फर्स्ट जो बौद्ध संगति है ये अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। द्वितीय जो है आपको कालाशोक के शासनकाल में हुआ, और जो तीसरा है वो आपका अशोक के, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा इसमें मिस्टेक न होइएगा। ये जो दूसरा दूसरा जो बौद्ध संगति है ये कालाशोक है, और तीसरा जो है वो अशोक के शासनकाल में हुआ था। और जो यहाँ पर चौथा है जो कि चतुर्थ बौद्ध संगति, तो ये आपको जो कनिष्क का तो दिया गया है। और चलिए अगला यहाँ से प्रश्न है कि शैव संप्रदाय के सबसे बड़े दार्शनिक तथा प्रचारक थे कौन? तो प्रचारक थे शंकराचार्य। भारत से व्यापार संबंध स्थापित करने वाला अंतिम यूरोप देश था, तो वह अंतिम यूरोप देश की हम लोग बात करें तो वह था फ्रांस। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग है कि अशोक द्वितीय के नाम से किसे जाना जाता है? तो अशोक द्वितीय के नाम से जो है कनिष्क को जाना जाता है।
अगला यहाँ से प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने सन यहाँ पर जो सत्रह सात सौ बारह ईस्वी में, सात सौ बारह ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया? तो यह आक्रमण किया गया था मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा, ठीक। ऑप्शन डी याद रखिएगा, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा सात सौ बारह ईस्वी में आक्रमण किया गया। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में सबसे जो है अधिक सुधारवादी भक्त संत कौन थे? सुधारवादी पूछा गया है, तो वह थे कबीर। जालियांवाला बाग हत्याकांड ये आपको तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, ऑप्शन बी देख लीजिए। अगला प्रश्न है कि छत्रपति शिवाजी के माता का नाम क्या था? तो उनके माता का जो नाम था वह जीजाबाई था, ठीक। याद रखिएगा शिवाजी के जो माता का नाम था वो जीजाबाई था और जो उनके पिता का नाम था तो वह क्या था? साहूजी भोसले था, ठीक। चलिए निम्नलिखित में कौन सा स्थल रूप जो है हिम नदी के कार्य से संबंधित नहीं है? तो इसमें से हम लोग का ये जो हिम नदी पूछा गया कि हिम नदी के कार्य से संबंधित नहीं है, तो इंजेल वर्ग जो है ये संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है कि सौर परिवार के ग्रहों के आकार के आधार पर किस क्रम में रखा जा सकता है? तो इसको रखा जा सकता है बृहस्पति, उसके बाद शनि, वरुण और बुध को, यानी कि ऑप्शन बी देख लीजिए, इसी क्रम में जो है रखा जा सकता है, ये आपको घटते क्रम में है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस या यहाँ पर जो किस देशांतर के सहारे भारत का जो मानक निर्धारित किया गया है, किस देशांतर के सहारे पूछा गया है, तो यह क्या गया है बिरासी डिग्री तीस मिनट जो पूर्व देशांतर के सहारे भारत मानक को जो निर्धारित किया गया है। अगला यहाँ से प्रश्न हम लोग का बावन नंबर है, करें कि निम्नलिखित में कौन सा महाद्वीपीय पठार नहीं है? देखिए महाद्वीपीय पठार ये जो दक्कन का पठार है ये महाद्वीपीय पठार नहीं है, दक्कन का पठार भारत में है, ठीक। निम्नलिखित में कौन सा जो अक्षांश बृहत वृत्त है? तो बृहत वृक्ष की बात करें तो ये भूमध्य रेखा जो है ये बृहत वृत्त है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा नगर दिल्ली कोलकाता रेल मार्ग पर नहीं पड़ता है? तो इसमें जो वाराणसी है ये दिल्ली कोलकाता रेल मार्ग पर नहीं पड़ता है। निम्नलिखित में कौन सा उद्योग यूरोप के रूर, यहाँ पर जो है यूरोप के रूर औद्योगिक प्रदेश में प्रसिद्ध है? तो यह प्रसिद्ध है इस्पात एवं रिफाइनरी। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो यह जोड़ा जाता है प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को।
अगला प्रश्न हम लोग का है कि सा यहाँ पर जो साओ पालो किस फसल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह आपको जो कहवा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन सी याद रखिएगा। विश्व के कहवा का जो है पात्र, यहाँ पर जो विश्व के कहवा का जो पात्र है वो ब्राजील है। अगला प्रश्न है कि संविधान के अंतर्गत, तो संविधान के अंतर्गत की हम लोग बात करें तो इसमें हम लोग का कौन सा होगा? देखिए अखिल भारतीय केंद्र व राज्य, यहाँ पर जो राज्य यानी कि जो तीन प्रकार की नागरिक सेवाओं का प्रावधान है, ये ऑप्शन हम लोग का सही है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति चुनाव में विवाद के मामलों को जो संदर्भित किया जाता है, राष्ट्रपति चुनाव में जो विवाद के मामलों को संदर्भित किया जाता है तो यह संदर्भित किया जाता है सर्वोच्च न्यायालय को। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रीय परिषद का जो पदेन अध्यक्ष वो कौन होता है? तो इसके पदेन अध्यक्ष एक केंद्रीय मंत्री होते हैं। दो या अधिक क्षेत्रीय परिषदों की अध्यक्षता कौन करता है? तो यह अध्यक्षता जो है केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा की जाती है। जब कोई महिला किसी निर्वाचन में मतदान करती है तो वह प्रयोग करती है अपना क्या? तो वह प्रयोग करती है अपना राजनीतिक अधिकार। ऑप्शन डी याद रखिएगा, वह अपना जो है राजनीतिक अधिकार जो है वो प्रयोग कर रही है। अगला प्रश्न है कि भारत में राज्यों की शक्ति का स्रोत क्या है? तो इसका स्रोत है संविधान। चौसठ नंबर प्रश्न है कि एक पिंड द्रव्य में तैर रहा है, यानी कि पिंड एवं द्रव्य दोनों के घनत्व समान है। यदि पिंड को थोड़ा सा दबाकर छोड़ा जाए तो यह क्या होगा? जब पिंड को थोड़ा सा दबा करके छोड़ा जाए तो छोड़ी गई स्थिति में ही रहेगा। अगला प्रश्न है कि कौन सा पदार्थ विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? तो चांदी जो होता है ये विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है। निम्नलिखित में कौन सी तरंगें ध्रुवित नहीं की जा सकती है? तो याद रखिएगा जो ध्वनि तरंगे है इसको जो है ध्रुवित नहीं किया जा सकता। जब जल को जीरो डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो इसका जो आयतन होता है वो क्या होता है? इसका जो आयतन होता है वह पहले घटेगा। देखिए यहाँ से ऑप्शन डी देख लीजिए, वह पहले घटेगा और फिर वो बाद में वह बढ़ जाएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है कि सेल्सियस तापक्रम पैमाने में ताप के परम शून्य का मान होगा, तो परम शून्य का जो मान होता है वो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होगा। जीरो डिग्री, यहाँ पर जो जीरो डिग्री सेल्सियस की एक किलोग्राम बर्फ दस डिग्री सेल्सियस के एक ग्राम पानी में मिलाई जाती है तो परिमाणी ताप होगा, तो जो परिमाण जो ताप होगा वह जीरो डिग्री से कम होगा।
प्रश्न के एक यहाँ पर एक कृष्ण पिंड का जो ताप है इसके मूल ताप का आधा कर दिया जाए तो पिंड द्वारा उत्सर्जित विकिरण की मात्रा हो जाएगी, तो वह मात्रा एक बटे दो हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का ये इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि तत्व जो विद्युत के संचलन में सहायक नहीं होते हैं वह है कौन सा? तो वह है आपका एस, ठीक, यानी कि सल्फर। वह धातु है जिसके बर्तन में कॉपर सल्फेट विलयन रखा जाता है, तो वह कौन सी धातु है? वह धातु है एजी। सोडियम, यहाँ पर जो सोडियम सक्सीनेट को सोडा लाइम विलयन के साथ गर्म करने पर प्राप्त होने वाला यौगिक, तो क्या प्राप्त होगा? एथिन, मेथेन, एसिटिलीन या फिर एथेन? तो प्राप्त होगा एथेन। अगला यहाँ से प्रश्न है कि एक सर्वोत्तम अपचायक है कौन सा? तो वह अपचायक है सी एल इनवर्स। सी यहाँ पर K two C R two O seven में क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या होगी, तो इसमें क्रोमियम के जो ऑक्सीकरण संख्या होगी वह प्लस सिक्स होगी। कितना? प्लस सिक्स होगी। वाक्य को शुद्ध करना है, घूमना सुबह अच्छा है, क्या होगा? सुबह घूमना अच्छा है, ऑप्शन डी देख लीजिए, ये सही होगा। अगला प्रश्न के दिए गए मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है, जैसे कि अंक भरना, यहाँ पर दिया गया है कि अंक भरना, तो इसका सही अर्थ होगा कि गले लगना, ठीक। संयोग, यहाँ पर जो संयोग और वियोग किस रस के रूप में है? तो यह जो है श्रृंगार रस के रूप में है। ये अगला प्रश्न है कि योजक चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है? तो इसका सही उदाहरण होता है रोहन ने कहा मुझे पढ़ाई करनी है, ये योजक चिन्ह का सही उदाहरण है। सही समास वाला विकल्प जो है आपको पहचाना है, जैसे कि सप्त सिंधु कौन सा समास है? सप्त सिंधु, सॉरी यहाँ पर जो सही समास वाला विकल्प पहचानना है कि सप्त सिंधु, तो सात सिंधुओं का समूह यानी कि जो है सप्त सिंधु होगा, ऑप्शन हम लोग का इसमें जो है अब बी होगा। चलिए और ये जो है आपका देखिए जिस समस्त पद का जो पूर्व संख्यावाचक हो वो आपका द्विगुवाचक समास है, जैसे कि जो शब्द ये जो सप्त सिंधु है ये आपका द्विगुवाचक द्विगु समास का ये उदाहरण है, ठीक। चलिए अगला इक्यासी नंबर है कि मनुष्य में ऑस्टियोमालेशिया नामक रोग का कारण है क्या? तो इसका रोग का कारण है विटामिन डी की कमी।
प्रश्न के ब्लास्टोपोर पाया जाता है कहाँ? तो ये युग्मनज में जो है पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि यकृत भोजन को जिस रूप में संचित करता है वह है, तो यह किस रूप में संचित करता है? ग्लाइकोजन के रूप में संचित करता है। अगला प्रश्न यहाँ से हम लोग का चौरासी नंबर है कि संयुक्त नालिका कार्यकोपिका ग्रंथियाँ है, तो वह है कौन सा? स्तनियों की स्तन ग्रंथियाँ है। निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ प्रत्येक जीवित कोशिका में पाया जाता है? तो प्रत्येक जीवित कोशिका में प्रोटीन पाया जाता है। अगला प्रश्न हम लोग का है कि प्राणी जो सरीसृप तथा स्तनियों के बीच कड़ी है वह है, तो वह है एक, यहाँ पर जो है एकिडीना। प्रश्न है कि प्राणी जो सरीसृप तथा स्तनियों के बीच की कड़ी है वो एकिडीना है। निम्नलिखित में से किसे भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चरमपंथी नेता के रूप में जाना जाता था? ये चरमपंथी रूप नेता के रूप में जो है किसे? बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता था। अगला प्रश्न हम लोग का है कि शल्य क्रिया में यहाँ पर जो आर्थोप्लास्टी क्या है? तो ये आर्थोप्लास्टी जो कूल्हे के जोड़ का जो है प्रत्यारोपण को आर्थोप्लास्टी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा तत्व एक बहुमुखी तत्व है जो सभी सजीवों और हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली कई चीज़ों का आधार बनाते हैं? यहाँ पर जो आधार बनाता है तो वह कौन सा होगा? वह होगा कार्बन। हीमोग्लोबिन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखिए हीमोग्लोबिन के बारे में जो कथन सही है कि इसमें लौह है और यह रक्त में ऑक्सीजन का वहन है और यह जो रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। यह कुछ रोगों के प्रति जो प्रतिरक्षा प्रदान करता है यह गलत है, यानी कि जो है तीन सही है, यानी कि हम लोग का ऑप्शन बी सही होगा और चौथा इसमें गलत है। अगला प्रश्न हम लोग का कि कटहल की उत्पत्ति स्थल, कटहल की जो उत्पत्ति स्थल है वो हम लोग का भारत है। किसी क्षेत्र में भूमिगत जल स्तर के गिरने का क्या कारण हो सकता है? तो भूमिगत जल स्तर के जो गिरने का कारण हो सकता है वह वहाँ की जो जनसंख्या में वृद्धि होना, वहाँ नलकूपों के से जो है अधिक जल का निष्कासन होना और वृक्षों की अधिक जो कटाई तथा वर्षा कम होना, ये सभी कारण हो सकते हैं भूमिगत जल स्तर में कमी। अगला यहाँ से प्रश्न है, ये तिरानवे नंबर प्रश्न है कि किस खेल में वेब एलिस ट्रॉफी प्रदान की जाती है? वेब एलिस जो ट्रॉफी है ये किस खेल में प्रदान की जाती है? तो ये आपको रग्बी जो है खेल में दिया जाता है। फ्रंट लाइन पत्रिका निम्नलिखित में से किस समूह का प्रकाशन है? तो ये आपको हिंदू का ये प्रकाशन है।
अगला प्रश्न पंचानवे नंबर है कि अठारह सौ छियासठ में भारतीय समस्या, यहाँ पर जो भारतीय समस्या के बारे में चर्चा करने और भारतीय कल्याण के संवर्धन हेतु ब्रिटिश लोक अधिकारियों को प्रभावित करने के लिए लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का गठन किसने किया था? तो यह गठन किया गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ऑप्शन हम लोग का बी इसमें करेक्ट होगा। और यहाँ से छियानवे नंबर से प्रश्न हम लोग का है कि वे लोग आहे भरा रहे, यहाँ पर जो भरा करेंगे, वे लोग आहें भरा करेंगे, तो इसका अंग्रेजी ट्रांसलेट होगा कि they will use to sing. यहाँ से ऑप्शन हम लोग का बी सही होगा। तो यहाँ तक हम लोग का ये जो आपका अंग्रेजी का प्रश्न है तो आप लोग इसको जो कंप्लीट कर लीजिएगा और मैथ को भी आप लोग जो पीडीएफ मिल जाएगा तो आप लोग इसको जो अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा और सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। और चलिए हम लोग का यहाँ से जो सेट ये ग्यारह था कंप्लीट हो गया और सेट बारह को हम लोग जो है शुरू।